नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रवी एक डरी, पुर्वांचलाइस के प्लेटफॉर्म में आप सब का हार्दिक स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सब जानते, पुर्वांचलाइस एक स्टमूल एजूकेशन प्लेटफॉर्म है, जहां हम फ्री ओनलाइन कक्षा हैं, आप सब को निशुल्क देते हैं, यहां पर कोई पैंडराइव, कोई भी टाबलेट या कोई भी लाइफ क्लासेश हम आपको सेल आउट नहीं कर रहे हैं और दूसरी सबसे बड़ी बात यह जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, इसके साथ एक एक इकोनॉमिकल शूट भी है, जो पुवांचलाइस के नाम सही हमने सेट अप भी किया है, खासतोर से आथी ग्रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए और महिला विद्यार्थियों आपको उस रहता है, जो समाज और जो आजकल महाल है, और हैवी फीस और रहना खाना जो इतना काफी महंगा है, तो हम कोशिश करते हैं कर आप पुरवंचल के ही हैं, आप आसपास के अरिया के हैं, गोरभपूर और आसपास रहते हैं, तो आप कहीं लाहाबाद या कहीं पढ़ाते हैं, वहाँ आकर आपको फेस टू फेस कक्षाएं देते हैं, अगर आप उससे जुड़ा कोई भी डिस्कुशन करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, तो इसमें दियेगे नंबर हैं, जिनमें आप संपर कर सकते हैं, तो हाई दोस्त, यह रहा एक वीडियो है, पूरा हो चुका है, थोड़े बहुत कुछ case studies चल रहे हैं, लेटर ओन इंटरनल वो क्या बोलते हैं, international relation है, हिंदी में, international relation हिंदी में है, उसके भी वीडियो अप्लोड है, उसके अलावा answer writing भी है, प्लस अभी एक ethics के बाद काजल मैं ही आपके लिए word history की classes ले भी बढ़ाते रहेंगे, क्योंकि थोड़ा सा current affairs का session है, तो इसे हमें काफी call और messages आ रहे हैं, जो कि current affairs को लेकर है, तो कुछ दिन में current affairs session होने ही वाला है, क्योंकि October पहुंचने वाले यहां पर, पहुंच गय है at least, तो आए दोस्त, हम October सुरू करते, आप हम से जुड़े र हुए हैं और हम July से लेकर आगे बढ़ रहे हैं, और July से बढ़ते हुए हम July 2019, August 2019 और September 2019 हमने पूरा कर लिया है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं, October 2019 में जो भी current affairs रहा है, यानि हमारे 2020 के प्रारंबिक और मुखे परिक्षा के लिए, वाकिन वीडियो को आफ इवाजा से रख आपकी एक तैयारी हो जाएगे, तो कैसे करेंगे में वो बादने बाद करेंगे, आए दोस्त, तो हम October 2019 का current affairs month में क्या-क्या रहा है, जो 2020 के exam के लिए, अब चाहे आप UPSC दे रहे हैं या किसी भी state pieces exam दे रहे हूँ, जो अब होने वाले हैं, उन सारे exams में ये current affairs updates आपके ल already हैं, तो kindly आप वहाँ से पे, वहाँ पर आप subscribe हो जाए और वहाँ से ये सारे के सारे PDF सिधा आप डाउनलोड कर ले, so personally PDF भीच पाना is very difficult, तो वो telegram group है, आप पुर्वांचालाइस पे वहाँ जूडे रहे हैं, और साथी साथ जो मेरा Facebook page है, पुर्वांचालाइस का लेलो, आप चाहे डॉक्तर रवी अगरी लेलो, दोनों जोखों पर हम ये सारे वीडियो उसके लिंक सारे के सारे शेयर करते रहते हैं, order wise, तो आप के पास ये बहुत सारे platform है, जिन platform को use करते हैं, उनको आप continue रखें, उनसे आप जुड सकते हैं, अगर आप telegram पे हैं, comfortable, facebook पे हैं comfortable क्योंकि social media एक बहुत अच्छा तरीका है, जिसे हम अपनी चीजों को आप तक आसानी से पहुंचा सकते हैं, पस्नली एक-टू-एक, one-to-one call करना, फिर लोगों को बताना is very difficult, तो आप वहाँ पे रहें, और मुझे बहुत जादा follower बनाने के जोरत नहीं है, आप इन चैनल as a director of provincial IS, जो मैंने setup किया है, बाकि यार अब class बगरा या कुछ content material से related बात करना चाहते हैं, तो last में बात करेंगे, दियागा number है, आप इस पर संपर कसे, तो अगर आप गोरवपुरी आस-पास रहते हैं, तो definitely आपको आना चाहिए institution में, और आप हमसे बहाँ मिल सकते हैं, त दोस्त, बुक है, जो मैं आपको शुरुवात में ही बताता हूँ, कि आपको फ्रिपरेशन में दो चीज़ा जरूरी होती है, एक तो subject का static part, यानि subject, विशय के बारे में, और दूसरा उसे जुड़ा हुआ current affairs, यानि उसकी समसामिकी, so static part के लिए ये बुक आपका है, और प और बाकी जो नए current affairs, जो auditions है, वो मैं आपको यहां करा ही रहा हूँ, और 2021 के लिए एक नई बुक की cover आ गई है, जो मैं अगराहिल ने release कर दिया है, so मैं आपको दिखा दूँ, ये वो fourth edition book है, जो science and tech की है, जो हिंद English टोनों में same है, same translation material होता है, so ये आपको आगे आने व market में, जो से करोना वगरा के impact है, तो बुक को Amazon delivery भी इसमें दिक्कत हो रही है, तो इस तरह की ये चौथे edition की book भी जो है, ये भी आप वो kindle पे मिल जाएगी, e-book वगरा के फार में मिलेगी, तो आप इसके लिए आप दिएगे number पर, Macra Hills आप संपर कर सकते हैं, so आई ये द के ठीक, completion के बाद मैं आपको environment पराऊँगा, और अगर उसके बाद भी time मिला तो मैं और वीश्यों के current affairs भी July से आपको बना दूँगा, so जो पुरवांचला इसके विद्यारती है, जो आपको पूरी तरह से पढ़ना है, so देखेगा, कौन-कौन से chapters है, एक तो science and technology in India, भार पुर्जा, तीसरा अंतरिक्ष तक निकी, चौता संचार सूचना तक निकी, पांच्वां प्रतिरक्षा तक निकी, छठा जो है वो intellectual property rights, सात्वां है कडभौत की particle physics, सात्वां कृतिम बुद्धी लब्धता, robotics और nano तक निकी, नवां जो चाप्टर है वो है जैव तक निकी दस्वास त्वास थे हमां बीमारियां और उनसे जुड़े बहुत तरह के जो emanation कारिक्रम हैं जो भारत में चलते हैं, जिसे बारे मैं आपको पहले वीडियो में बोला था, आयुश्मान भारत, National Nutrition Mission, इस तरह के जो नए डेटा आते हैं, और 11 चप्टर जो विविध है, इ अगर आप देख लो, और 17, 18 और 19 देख लो, 17, 18, 19 का पेपर पूरी तरह से static है, और 16 का पेपर पूरी तरह से समसामिक है, साइंसे टेक के रिफरेंस में तो यही है, पूरा का पूरा, अगर आपको विशय के बारे में प्रॉपर नॉलेज नहीं है, तो आप फसेंगे, तो एक तरह से आपकी जो पूरी प्रेपरेशन है, वो हो जाएगी, तो आये दोस्त, विक्रम सारा भाई पर आर्टेकल रहा है, निउस पेपर वगरा में, और क्यों रहा है, उसके पीछे रीजन भी है, क्योंकि विक्रम सारा भाई ने जो, जिनका जन्म है, इवन 1919 का दिया यानि 2019, और बिसिकली उनका जो जन्म है, वो 12 अगस्त, 1919 को है, तो 100 साल अगर हम जोड़ देते हैं, तो आप कहा पहुंच जाते हैं, आप समझ जाते हैं, 2019 में, ओके, असल में कुछ इशू क्या है, मैं आपको बताऊँ, विक्रम सारा भाई जो है, वो हमारे रास्ट के लि संधानों को समझ पा रही है, तो आई दोस्त, उनका एक कंट्रिबूशन पढ़ते हैं, असल ने विक्रम सारा भाई का एक सेंटेनरी सेलिवरेशन किया गया, ओके, डिपार्टमेंट आफ अटॉमिक एनरजी द्वारा, तो इसलिए ये इशू जो है, इस मन्त में न्यूस पेपर में रहा था, तो सेंटेनरी सेलिवरेशन आप समझी रहें, तरह से सैंचुरी पूरी हुई है, इनके जन्वे दिन पर, और दूसरी बात यहां पर बताऊं, विक्रम सारा भाई का क्या क्या का कंट्रिबूशन रहा है, तो थोड़ा आपको यहां पर जान लेना चाह के लिए भी, तो विक्रम सारा भाई आपको बताऊं, तो उस समय 1962 की बात है, उस समय जो प्राइमिनिस्टर थे, वो पंडित जवाहला लेहरू थे, पंडित जवाहला लेहरू ने एक कमेटी बनाई, तो एक कमेटी बनाई, और उस कमेटी का नाम था असलमें, इंडियन ने कमेटी फर स्पेस रिसर्च, और उसका जो हेड था उन्हों है, वो विक्रम सारा भाई को ही बनाया, यानि आप कह सकते हैं, विक्रम सारा भाई was the first chairman of this committee, और बताया दोस, इस कमेटी ने recommendations दिये, और इसी कमेटी के recommendation के base पर ही, इस रो बनाया गया, इस रो को लाया गया 1969 में इस रो इसी कमेटी के report के basis पर restructured हुआ, renamed हुआ, इसी कमेटी के अधार पर और इस रो लाया गया, यानि इस रो बॉन इन 1969 इसी कमेटी के report के अधार पर जिसके chairman विक्रम सारा भाई को बनाया गया था, बाद में अलग बात है, इस रो 1972 में असल में आगे चलकर क्या हुआ, separate department बना, department of space, और department of space का जो head हो, प्राइम मिनिस्टर साहव है, तो department of space के अंदर ही आज इस रो काम कर रहा है, और department of space 1972 में बना है, यानि आज आज आप कह सकते हैं कि इस रो पूरी तरह से department of space के अंतरगत कारे कर रहा है, ठीक है, चले, अब आगे बढ़ते हैं, 1947 में, 1947 की ब अस्थापित के थी, physical research, physics की research laboratory है, और ये पहला ऐसा, first topic of research was cosmic race, तो यहाँ पर पहली बार अगर हम बात करें, तो cosmic किरणों की खोज से सम्मधी तनुसंदान हुए हैं, पूरे इंडिया में पहली बार, दूसरी बात और बताऊं तो इनके contribution पर देखेगा, इंडिया का जो प पास में है, किरला, तो वहीं पर अस्थापित है, दूसरी बात, इंडिया में जो cable television को लाने वाले हैं, नासक के साथ कुछ pact वगरा करके, तो वहाँ पे भी विक्रम सारा भाई का ही नाम आता है, तो एक satellite instrumental television experiment site 1975 में जो established हुआ था, तो उसी आथार पर इन्होंने cable television की शुर 1972 का दिन है, थोड़ा मैं दिन हो सकता है, येर थोड़ा प्लस माइनस कर रहा हूँ, और आप मुझे दे भी ज़रूर बताएगा कि वो दिन कौन सा ता जिस दिन आरेफट भेजा गया 1972 में, तो वो उसके पीछे जो पूरा mastermind था, वो भी इंडिया का पहले satellite आरेफट के पी विक्रम सारा भाई के बारे बताऊं, इनके इस तरह के कारे के लिए इतने पन अभूशन दिया गया 1966 में और पन अभी भूशन दिया गया 1972 में, तो तीन साल पहले मैंने UPPCS में कोशन देखा, जो हाइस सिविल एन अवार्ड है उनकी रैंकिंग पर, तो मेरी आदत हो दी ज सबसे हाई जो सिविल एन अवार्ड है वो आप साब जानते हैं भारत रतना हैं, भारत रतना है that is number one, okay, number two पर आप जानती होंगे that is of Padnavhipuchan, जो यहां लिखा हुआ है, number two पर Padnavhipuchan है, number three जो रैंक पर आता है वो Padnavhipuchan है और number four पर जो होता है वो जानते होंगे that is Padma Sri है तो SHRI डबली लिखे है या SHRI लिखे है तो यह चार है तो यहाँ पर सेकेंड और थर्ड जो हाइस सिविले निवार्ड है ये इनको मिला है विक्रम सारा भाई को आगे बढ़ते हैं इसी चेप्टर से जुड़ा जो दूसरा कंसेप्ट है यूथ को लैब के बारे में यूथ को लैब के बारे में अगर बात करें तो यूथ को लैब की जो अस्थापना है इसके पीछे वो अटल इन्नोवेशन मिशन है नीती आयोग है और UNDP है इंडिया यूथ को लैब लाँच किया है अब यूथ को लैब यूथ को का को आपरेशन है साथ साथ लाना है और लैब अस्थापित करना है तो यूथ जो होगा एक तरह से एक नया इंटरपेनर्शिप की बात हो रही है एक नए तरह के काम करने की बात हो रही है उद्योग में आने क की बात हो रही है नए तरह के अनुसंधान की बात हो रही है यनि इन्नोवेशन की बात हो रही है पीछे भी हम लोगों ने काफी इस तरह के इंस्पायर प्रोग्राम इस तरह की बातें की हैं ओके सो उसी तरह की बात यहां पर भी हो रही है जिसको यूथ को लैब का नाम दिय यहां पर करना क्या है तो इसमें दो पॉइंट्स है यह कैसे काम करेगा जनरली हम लोग जो यंग पीपल है जो नए लोग है जनरली 18 से 29 वर्स के जो लोग है एज ग्रूप के हैं उके उनको जनरली जो स्टार्ट अप वगरा करने के लिए हम क्या करेंगे उनको प्रेरित करे वो किसी ना किसी सोशल आसपेक्ट से रिलेटे होगा यानि समाज से जुड़े हुए किसी ना किसी तरीके से मतलब समाजिक ओ या निकिहले जैंकि समाज में रहने वाले लोगों के लिए वो फायदेमंद होगा एक तो ये पॉइंट है दूसरा यहै कि जो यंग एंटर्प से जुड़े लोग हो सकते हैं, इस तरह की चीज़े हैं, इन चीजों, इन लोगों की help से, हम क्या करेंगे, इन यूथ की नए innovations को boost up करने की कोशिश करेंगे, यानि जो उनके entrepreneurial skill है, उनकी अपनी जो काबिलियत है, उसको बठाने की कोशिश करेंगे, तो यह पूरा का पूरा youth collab है, जहां पर youth को आगे बठाने की बात हो रही है, और यह पूरा का पूरा जो provision है youth collab, जिसको अटल innovation mission नीटी आयो, और UNDP India साथ मिलकर लाया है, पहले phase में 6 sustainable goal जो है, sustainable development goal जो है, उन्हीं 6 sustainable goal और भी है, लेकिन यहां पर 6 sustainable goal से जुड़े हुए youth collab जो होगा, वो उन पर focus होकर काम करेगा, वो कौन कौन से है, sustainable development goal number 5 जो gender equality की बात करता है, number 6 जो clean water or sanitation की बात करता है, 7 जो affordable or clean energy की बात करता है, sustainable development goal 8 जो decent work economic growth की बात करता है, sustainable development 12 sustainable consumption और production की बात करता है, और sustainable development goal 13 जो climate action की बात करता है, तो इन मुद्दों से जुड़े हुए जितने भी कारे होंगे, उन पर यह focus रहेगा और यह अपने नए innovations वगरा करता रहेगा, innovation platform जो होगा कहीं ना कहीं एक तरह के नए ideas देगा, और जो चमताएं होंगी जो youth की, उनको निखारने की कोशिश करेगा, फिसलाल इस तरह की चीज़ें काफी पहले ही UNDP द्वारा लाया जा चुका है, और बहुत सारे रास्थ हैं, तो आपस operational है इस तरह की चीज़ें, Asia Pacific Reason वगरा में जो काम कर रहे हैं, तो ठीक है, इसका पूरा का पूरा जो aim हो गया, वो यही हो गया, कि पूरी तरह से कि हम youth को यहाँ as a leadership जो है, हम उनको promote करेंगे, और नए innovation वगरा करेंगे, social entrepreneurship की बात करेंगे, तो समाजिक लेबल पर उनको, उनको, उनका contribution हो सके, तो यह youth collab है, मेरे किया से बाव इसे धियान रखेंगे, जो इनका major point हम आने discuss कर दिया, second chapter पर आते हैं, energy में, पहले chapter से जुड़े जितने भी aspect है, वो हमने हाँ बात कर लिया है, microbial fuel cell, microbial fuel cell अगर हम आपको बताएं, तो microbial fuel cell 2012 के प्रारंभीक परिक्षा में question रहा है, ओके, और यही microbial fuel cell आप देखेगा, यही question 2015 में फिर आया है, और इस बार fuel cell के नाम से आया था, अगर आप मुझे पीछे से follow कर रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा, आप September मन्त का current affairs, science and tech का जरूर सुनिएगा, वहाँ मैंने आपको fuel cell और microbial fuel cell को समझाने की कोशिश की है, okay, fuel cell तो मैंने आपको अच्छी तरीके से समझाये था, high temperature fuel cell वाला concept भी वहाँ पर बताया था आपको September मन्त के current affairs में, अब हम आते हैं microbial fuel cell में, देखे, microbial fuel cell के case में क्या है, मैं आपको बता हूँ, हाल ही में microbial fuel cell news में क्यों रहा, उस issue पर बात करेंगे, 2012 में जो प्रशन रहा, वो static था, microbial fuel cell MFC का question था, 2015 में जो question था, so fuel cell क्या था, है ना, proper fuel cell का था, जिसे आप hydrogen fuel cell भी कह सकते हैं, च्योंकि fuel cell में जो हम इधन प्रियोग में लाते हैं, वो hydrogen ही आज़ा इधन के रूपे प्रियोग में लाते हैं, अब देखेगा, microbial fuel cell जो install किया गया था, इस महीने में, news में रहा वो लंदन के जू में अस्थापित किया गया, इसलिए microbial fuel cell news में रहा था, ओके, और दूसरा बोलूँ, यहाँ पर botnical word first selfie वगयरा जो लिया गया, ठीक है, कि किस तरीके से जो पौते होते हैं, किस तरीके से जो उनके अंदर के cells होते हैं, वो microbial fuel cell के रूप में काम कर रहे ह ठीक है, तो यही हम लोग यहाँ पर छूटी सी बात करने वाले हैं, फिलाल इसके बारे में बहुत ज़दा detail में ऐसा कुछ नहीं है, तो हम इंको संचेप में करके निकलेंगे, लेकिन microbial fuel cell का concept थोड़ा साब को समझना होगा, अच्छा, असल में generally होता क्या है, generally होता जो प पौधे में बनाते हैं, जो पौधे वगरा अपना उनको store करते हैं स्टाच के फाम में, और अपको यहीं बताऊν कि यह कुछ शुगर ऐसे होते हैं, जो पौधों के roots वगरा से secrete होते हैं ठीक है तो सुगर वेगर excrete होते हैं उनकी जड़ों वगरा से as a waste के फार्म है और ये जो waste product जो plants के निकलते हैं ठीक और ये चारी चीज़ें आती कहां से पौधों ने प्रकार सेलेशन कर अपने अंदर भोजन बनाया और वो कुछ यहां पर पौधों के बारे मता रहे हैं जो waste के फार्म इन चीज़ों को निकाल रहे हैं ठीक है आपने बहुत चीज़े सुनी होंगे जो पौधों के secretions होते हैं जैसे आपने gum सुना होगा जो गोंद निकलता है latex वगरा के फार्म में इस तरह से resin निकलता है ठीक है जिससे आप लोग वो हींग जो हम घरों में यूज करते हैं वो भी पौधे के secretions होते हैं इन चीज़ों को पौधे as a byproducts भी बोल सकते हैं जो इको बनाते हैं निकालते हैं different तरह के products होते हैं तो वही मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर जो पौधे प्रकास पर तोड़ते हैं और वो sqt products क्या होते हैं chemical compound होते हैं और उनही chemical compound को यानि chemical energy को convert कर देते हैं विद्द उर्जा में और यही chemical उर्जा को विद्द उर्जा में micronism के जो जो convert किया जाता है यही पूरा का पूरा microbial fuel cell के अंदर का basic concept है जो मैं आपको बता रहा हूँ और यही मिर्दा में पाए जाने वाले जो micronism होते हैं सुक्षमजीव वो उनसे energy बनाने का कारे करते हैं उनकी मदस से वहाँ पर energy निकलती है इसलिए इसको microbial fuel cell का नाम दिया गया जो कि micronism की मदस है और micronism का food यहाँ पर क्या है इस तरह के sugar compound जो पौधे प्रकास अनलेशन की मदस से बनाते हैं लेकिन यह चीज़े कहां रहे हैं मृधा में पौधों की जड़ों से जब इस चीज़े सिक्रीट होती हैं यह पूरा का पूरा concept अब सुनिएगा यहाँ पर एक शीज़े बताता हूँ कहीं भी अगर आपको energy बनाना है electricity बनानी है तो आपको electron का transfer होना चाहिए और यहाँ आपको cathode और anode होने चाहिए पीछे का वीडियो ध्यान दीजेगा आपको से तंबर है मैंने बोला था यह जड़ा correction कर लीजेगा आप भी cathode जो होता है वो minus charge होता है और anode जो होता है वो positive charge होता है मेरी खाल से आप भूलेंगे नहीं कभी ठीक है cation plus होता है anion यह PDF में भी जो लिखा हुआ जो दिया जा रहा है उसमें आप correction कर लेंगे क्योंकि PDF में भी मैं correction नहीं कर रहा हूँ आप उसो correction कर लेंगे anode जो होता है वो positive charge होता है और cathode जो होता हो negative charge होता है तो यह negative charge हो गया और यह positive charge हो गया और यह negative charge हो गया होता क्या है हम क्या करते हैं हम यहाँ पर energy जो capture करते हैं वो anode और cathode को की मदद से करते हैं यानि यहाँ पर कहने का मददब यहाँ एनोर्ड और कैथोर्ड का यूज किया जाता है और इसको पूरा का पूरा हम क्या करते हैं कैपसिटर से जोड़ देते हैं सूपर कैपसिटर से जोड़ देते हैं और यहीं पर electron का flow सुरूफ हो जाता है, fine, और इसी की मदद से क्या होता है, power जो होता है, धिरिदिरे transfer होता है, और जब electron का movement होता है, तो electricity बनती है, मुझे पता है, आपको इस चीज़ें समझ में नहीं आई है, ठीक है, जो कि मैंने आपको समझाया ही कहा है, जो facts यहां पर है, अब मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ, मैं आपको static बार्ट पर ले जाऊंगा, जो कि without static आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है, और यही problem है आपको UPSC में, वो क्या करते हैं, current affairs का एक information दे देंगे, और बाकी उसके static बार्ट पर दो पॉइंट रख देंगे, तो आपका वही कहावत है ना, अदजल गगरी चल कर जाए, आधी knowledge में आपके साथ क्या होता है, अनर्थ हो जाता है, और UPSC बहुत समझदार है, वो एक, दो, तीन, चार करके कई options बनाता है, microbial fuel cell में होता क्या है, मान लीजे, है ना, यह container है, यह container है, और यह anaerobic respiration, यहाँ पर हम बोल रहे हैं, यह anaerobic है, यह container पूरी तरह से बंद है, और दूसरा यहाँ पर बीच में, हमने, या कुछ bacteria की बात कर रहे हैं, और यह aerobic chamber है, यह aerobic chamber है, aerobic मतलब जहाँ पर oxygen की entry हो रही है, ध्यान दीजेगा, शौट में यहाँ पर भी करूँगा, ओके, ज़्यादा detail में करने के लिए, फिर आप class में रहीएगा, ठीक है, अब यहाँ पर देखे, यह anode हो गया, यह cathode हो गया, ठीक है, यहाँ पर क्या करिए, organic waste लेजेए, और यहाँ पर आप as a catalyst के फार्म में क्या डाल दीजे, बैक्टिरिया डाल दीजे, बैक्टिरिया डाल दीजे, यह जिवाडू कुछ विशेश तरह के जिवाडू है, यह ऐसे जिवाडू हैं, जो क्या करते हैं, organic waste को decompose करते हैं, और जब इसको decompose करते हैं, तो यहाँ पर proton बनता है, H+, यहाँ पर electron बनता है, इस तरह के जिवाडू का प्रियोग किया जाता है, और बैक्टिरिया इधर की तरफ क्यों active होगा, चुकि oxygen नहीं है, और बैक्टिरिया जो होता है, वो anaerobic respiration करता है, तो इस तरफ बैक्टिरिया active हो जाएगा, और यहाँ hydrogen plus electron का निर्मान होगा, hydrogen plus, बीछे की वीडियो में मैंने पढ़ाया था, proton बोलते हैं, और यहाँ पर क्या होता है दोस्ट, in anaerobic और aerobic chamber के बीच में, proton exchange membrane होता है, वो proton को इधर transfer कर देते हैं, तो यह बैक्टिरिया लगातार क्या करता है, as a catalyst की तरह होता है, और यह जो organic waste होता है, उसको decompose कर proton और electron बनाता रहता है, और यह proton exchange membrane जो यहाँ यह पाया है, जो line line जो मैंने बनाया है, इलेक्टरॉन के नमबर यहाँ बढ़ने लगते हैं, और जब इलेक्टरॉन के नमबर बढ़ने लगते हैं, तो वो electron का flow इधर सुरू हो जाता है, और electron के flow के सुरू होने से क्या होता है, electric current हो जाता है, अब यहाँ सारी activity जो होती है, bacteria के द्वारा होती है, इस से लिए bacterial activity यानि micro organism यानि microbial और यह पूरा का पूरा fuel cell ला concept है, तो microbial fuel cell कहते हैं, यही concept है, जो मैं आपको बता रहता है, static water में जो आप यहाँ नहीं समझ रहे हैं, यहाँ पिनोंने सीधा कर सीधा current affairs देकर आगे बढ़ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, space technology में, तो energy में ज़्यादा कुछ है नहीं, अब हम सीधा आते हैं, space technology में, space technology में यहाँ पर हम फिर बात करने वाले हैं, TMT के बारे में, असल में क्या है, TMT के बारे में हम पीछे के वीडियो में बात करते आ रहे हैं, और हमने दो बार बात किया, जुलाई मन्त में भी TMT के बारे में बात किया, 30 meter telescope और अगस्त मन्त में भी किया, असल में अक्टूबर में क्या आया है, उस बारे में हम बात करें, क्योंकि यह current office का है, अक्टूबर का, भारत का जितना भी contribution है, उसमें 70% contribution भारत hardware और software बनाने में खर्च कर रहा है, इस telescope के लिए, और इसके साथ ही साथ भारत इसका जो telescope control प्रडाली है, किस तरह से telescope में control system होगा, और किस तरह से वो कारे करेगा, उसका भी कारे कर रहा है, इसके बारे में यहाँ पर information दिया हुआ है, तो इंडिया जो develop कर रहा है इस observatory के लिए software के साथ टेलिस्कोप control system भी develop कर रहा है, तो यह information और जो TMT के बारे में, और मैं आपको पहले बता चुगा हूँ, कि TMT जो है, वो TMT में कुल 5 रास्ट हैं, जो मिल कर इस project को successful बना रहे हैं, पूरी funding कर रहे हैं, जिसका नाम Canada, China, India, Japan और USA है, पहले USA नहीं था, बाद में USA भी आ गया, और एक बात और बता दूँ, आपको मैंने पहले भी बोला है, यहाँ पर 30 मीटर टेलिसकोप में क्या है, एक astronomical observatory है, जो extremely large telescope है ना, देखे लिखेगा, इस एट इस एन astronomical observatory, इस एन extremely large telescope, तो यहाँ पर पूरी तरह से astronomical observation का थाम किया जाएगा, यानि ब्रहान की तरह की चीज़ों को समझने के लिए, आपको मैंने जब जुलाई मन्त में TMT पढ़ाया तो मैंने कहा था, आज Hubble Space Telescope है, जिसकी मदद से आपको पूरे ब्रह्मान के बारे में बता है, और अब एक तरह से और भी एक James करके एक टेलेस्कोब भी मैंने आपको सब्तमबर में पढ़ाया हुआ है, उस बारे में भी हमने बात किया तो इसमें फिर हमने आपको Hubble Space Telescope की बात की थी, वो डिजाइन किया है, वो near ultraviolet से लेकर mid infrared observation करेगा, इस तरीके से डिजाइन किया गया और इस तरीके से पुरे ब्रह्मान पर नज़र रखेगा, पुरे अंतरिक्ष में नज़र रखेगा, अंतरिक्ष में नज़र रखेगा, और ब्रह्मान की जानकरी, ब्रह्मान पर नज पहले बता दूँ आइकाउन का पूरा नाम है आइनोस्फियर कनेक्शन एक्स्प्लोडर तो यहाँ पर आप खुछ समझ चुके हैं कि आइनोस्फियर के स्टडी के लिए प्रित्वी के एट्मोस्फियर में एक जगह होती है आइनिन वंडल वहाँ पर दोस्ट नहीं पता है तो फिर मैं फिर वही बात बोलूँगा आप एक नंबर के लिए ठीक है कि अभी आप प्रिलिम्स देने जा रहे हैं और आपको अभी यह नहीं पता कि सबसे नीचर ट्रोपोस्फियर होता है फिर स्टाटोस्फियर होता है इसलिए थर्मोस्फियर में जब टेंपरिचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उस एरिया को उस जगह को हम आयने मंधल या आयनोस्फियर कहने लगते है और आयनोस्फियर वगरा में आयन और चार्जेज होते है तो वही मैं कर रहा है यह mission जो है पूरी तरह से आपको बता हूँ आयकाउ mission यह यह University of California का एक mission है जो operated है और यह पूरी तरह से आयनोस्फियर के study के लिए है तो NASA Icon Mission आप ध्यान रखेंगे इस नाम को ध्यान रखेंगे आयनोस्फियर connection explorer और इस तरह की बात है एक बन एक बार question पूशा 2015 में कि 2014 पंद्रा के आसपस लेकिन इस topic को मैंने astronomy के chapter में दिया है इस topic को अगर आप गल्ती से जो मैं word यूज करता हूँ अगर आप science tech वाली book पढ़ेंगे 3rd edition में इस question दिया है इस प्रित्वी के थोड़ा ऊपर है ना थोड़ा ऊपर बहुत सारे आयन और charges होते हैं यानि आयन साब समझ रहे हैं और यह आयन या charges होते हैं बहुत तेजी से घूम रहे होते हैं और इवन वो कभी-कभी प्रित्वी पर गिरते भी हैं और उन्होंने पूछा UPSC ने और यह अगर गिर गए तो प्रित्वी पर जन जीवन को नुक्सान पहुंचा सकते हैं उके खतरा हो सकते हैं नहीं बहुत तो जी खत्वी पर जो धुरुवी च्हित्र होता है वहाँ पर चुम्बकत तो बल का effect बहुत जादा होता है magnetic field magnetic effect बहुत जादा होता है तो जो iron और charges अगर पित्वी पर गिरते भी हैं तो वो उनको अपनी तरफ divert कर खीच देते हैं तो 60 degree north or 60 degree south का जो area होता है जहां मनुष्य रहता है वो जगह बच जाती है तो आप मुझे बताएं इस तरह की घटना है इस तरह की चीजों की study करने के लिए आप कुछ करेंगे के नहीं करेंगे फिलहल आप नहीं कर रहे हैं नासा कर रहा है तो नासा तो वैसे भी leading काम करी रहा है ठीक है तो यह एक issue रहा है जो याद रखेंगे और यहाँ पर मैंने आपको चलते चलते 2015 का एक प्रश्ण भी बता दिया UPSC में पूछा गया है tsunami वाले chapter में दिया है कि क्यों iron और charges उपर space में इतनी तीजी से घूम रहा है इवन पृत्वी पर गिरते भी हैं लेकिन फिर भी पृत्वी पर reduction की तरफ face करके सो रहे हो उस तरफ magnetic field बहुत ज़्यादा होता है पैरों में हाथों में नसे चड़ जाती है यह scientific reason है तो यह थोड़ा ध्यान रखेंगे कि आहू सकता और उस position है बता है मुर्दों को सुलाते हैं अभी आप मरे नहीं है तो थोड़ा scientific तरीके से वास्तु बगरा क्या है वास्तु जो है पूरी तरह से science है पूरा science है ठीक है तो थोड़ा ध्यान रखेंगे आपका जो सईया है यानि bed है है ना थोड़ा ज्यादा शुद्ध हो गया तो देखेंगा किस direction में लगा हुआ है यह सब थोड़ा science को follow किजिए गलत तरीके से मस होईए एक और प्रोग्राम है copper nicas copper nicas program जो है इस बारे में बाता हूँगा कि यह दुनिया में जो fire atlas इसने बनाया है मतलब कहने का मतलब है copper nicas program के अंदर एक mission है जो भेजा गया है जिसका नाम है sentinel 3 यह sentinel 3 क्या करता है यह प्रतवी पर जो jungle वंगल मतलब एक तरह का remote sensing तरह का satellite है अर्थ observation का का काम करता है और जो copper nicas program है जिसको sentinel 3 mission है copper nicas के अंदर एक sentinel 3 mission है इसमें होता क्या है यह पूरी पूरा surface को watch करता है और वहाँ पर बताता है कि किस area में किस हिसाब से fire वगरा अगर लग रहे हैं या अभी सुना होगा Australia में bush firing होई थी है ना और इस तरह की incidents हुए थे बहुत जानवर जल गए थे बहुत नुक्सान हुआ था जीव के लिए नुक्सान हुआ था जो wildlife animals हैं और environmental भी नुक्सान हुआ है ना pollution वगरा हुआ तो इस तरह की चीज़ों को watch करने के लिए fire वगरा के लिए यह copper nicas program का जो sentinel 3 है okay sentinel 3 mission है boon news में रहा है इसको आपको थोड़ा जानना होगा ठीक है तो अब समझ में आ गया word fire atlas का मतलब किया दुनिया में जो fireware लग रहा है उसका पूरा एक atlas तयार किया है यह कहने का मतलब है तो बस अब इसी business पर आपको समझना है ठीक है और यह जो पूरा का पूरा recorded है वो किस से recorded है कॉपर नी का sentinel 3 mission से इसलिए sentinel 3 mission आपके paper में इस मन के current affairs में रहा है एक बत और बताता हूँ at least 5 बार many wild fire हुआ है अगस्त 2019 में अगर हम 2018 से comparison करें तो और यह बता रहा है कि 79,000 fire अगस्त में हुआ अगस्त इस येर compared to just over 1600 fire detected during the same period last year अब देगे फिर मैं कहारा हूँ factual data इस तरह के paper में नहीं आते हैं यहां आपको इस data से क्या बता रहा है कि fire का comparison किया इस satellites की मदद से मतलब इस तरह के sentinel 3 mission से और इन्होंने earth observation program है earth observation satellite की मदद से कि कि किस level पर कितना fire लगा है और सुनिएगा factual data सुनिएगा फिर concept पर आते 49% जो fire है जो Asia में dedicated किया गया 28% जो है South America में dedicated किया गया 16% अफरीका में dedicated किया गया और लगभग North America Europe और Oceania में बाकी remaining dedicated किया गया यानि जो पूरा का पूरा fire images जो उसने दिया है वो आपको बता रहे सबसे अदा fire जो लगा है वो Asia के area में लगा है तो ये concept आप धियान रखेंगे यानि पूरी दुनिया का आपको ये एक data दे रहा है यानि word mapping atlas दे रहा है fire atlas fire atlas का मतलब और clear हो गया फिर मैं कहे रहा हूँ factual data नहीं करेंगे इस तरह की चीज़ें UPSC नहीं पूस्ता है कितनी area में कितना fire लगा है फिर इसका मतलबा पेपल नहीं देख रहा है आप कचड़ा पचड़ा सब पढ़ रहे हैं ठीक है चले फिर वही हो गया कि आप सब कुछ पढ़ की पढ़ेंगे और इस बारे में फिर यही बात होगी आपको अप्रोच नहीं पता UPSC किस तरह के कोशन फूस्ता फश जाएंगे वही बंदा जिसको प्रॉपर तरीका पता है एक साल में आएगा अपना दिसंग से बढ़ेगा काम की चीज निकालेगा और निकल जाएगा चले यह एक तरह से अर्थ आपजरवेशन प्रोग्राम है मैंने आपको पहला ही बोला है यह डिफरेंट तरह के अंडरस्टैंडिंग और मिटिगेट करने कोशिश करेगा जो क्लाइमेट चेंज वगरा हो रहा है है उसको कम करेगा वही ग्लोबल वार्मिंग टाइप की चीज़ है जो फैर वैर लग रही है है ना यह पूरे ग्लोबल मॉनिटरिंग करेगा इन्वार्मेंट की और सिक्योटी प्रोग्राम आपको कॉंसेट समझना है आपको बोलना ही नहीं है वैसे अगर यह एक Earth Observation Satellite है तो आप समझ सकते हैं एक तरह से लेंड का मैनेज करना, मेराइन इंवार्मेंट, एटमोस्फियर, एमर्जनसी रिस्पॉंस, सिक्योटी, क्लाइमेट चेंज, इन सबसे जुड़े मुद्दों पर यह काम करता है और और बात करते हैं न्यू फैमिली आफ सेटलाइट जो सेंटेनल है है ना इस बारे में हम लोग बात कर चुके हैं जो कॉपर निकास प्रोग्राम की ज़रूरत भी है मानी जाती है ठीक है और इसके लाबा यह ओल वेदर वगरा की भी देखता है दिन और नाइट में रडार इमेज़ वगरा को भी जिस तरह से लेता उस तरह की इमेज़ को भी चेक करता है तो इस तरह से पूरा का पूरा डानेट मॉन्टरिंग कर रहा है ठीक है पूरे पर्टिकुलर एरिया में और यह polar satellite है तो अपना ऊपर से चली रहा है और अर्थ अपना west west गूम रहा है तो हर country कोई ना कोई उसके सामने आही रही है तो पूरा वो बाच कर ही रहा है तो इस तरह से पूरे images दे रहा है information communication technology पर आते हैं जहां हम लोग बात करते हैं bheem 2.0 की देखो Bheem 2.0 आप जानते हैं, इसके पहले Bheem था, अब इन्होंने एक नया Bheem 2.0 लाया है, कुछ Bheem 2.0 में कुछ बहुत बड़ी चीज ऐसी नहीं है, ठीक है, अगर आप Bheem जानते हैं, Bheem का पूरा नाम क्या था, भारत इंटरफेस फार मनी, ये एक UPI-based payment transfer है, payment interface है, ज जो लाया गया है, विक्सित किसके द्वारा किया गया है, NPCI द्वारा विक्सित किया गया Bheem, जिसका पूरा नाम है National Payment Corporation of India, तो Bheem आपको कौन लेकर आया है, National Payment Corporation of India, और ये जो ट्रांसफर, जो डवलप हुआ है Bheem जो लाया गया है, वो दिसंबर 2016 में, आप जानते है जब de-monedization वाला issue हुआ था, उसी समय ये Bheem आपको लाया गया था, सरकार ने अपना लाया था, होता क्या Real-Time Fund Transfer, तो ये Fund वगदर टांसफर करने का काम करता है, ठीक है, इसमें है क्या, पूरी कहानी सुनिएगा, असल में अभी तक जो Fund Transfer उसकी limit थे, Bheem 2.2 में, 2.0 में इ तो इस से जादा इसमें कुछ ऐसा है नहीं, और एक बात तर बता हूँ, अभी तक जो Bheem app था, वो 13 languages में था, करीब-करीब जो information था, और कुछ ने languages में भी, यहां Bheem 2.0 के फार में उसको हमने Bheem app को मलदब सुरू किया है, जिसमें कौनकनी, भोशपूरी और हरियानवी भी एड किया गया है, तो ठीक है, regional languages में भी Bheem app जो है, वो काम कर रहा है, और बहुत सारे bank को हम यहां क्या करते हैं, एक single mobile application के द्वारा जोड़कर, और bank के द्वारा हम अपना एक UPI app ही है, उसके दवार अच्छा एंडॉड हो, विंडो हो, IIS हो, हर bank अपना-पना UPI दे ह ही रहे हैं, उसको आप install कर लीजे, और मेरे ख्यासे आप में से जितनी जंता मुझे सुन रहे हैं, आप इसको यूज कर रहे हैं, आप मुझे जादा जानते हैं, जब आप चीजों को यूज करते हैं, तो आप practically समझते हैं, ठीक है, तो इस बारे मैं मुझे नहीं लगता पोलने के ज़रत है, information communication technology में एक और news रहा है, BSNL और MTNL को merge करने की, और ठीक है, बहुत दिन से ये दोनों घाटा में चल रहे हैं, ठीक है, तो ये चीजे भी आपको पता होनी चाहिए, और कोई बहुत बड़ा यहां पर ऐसा है नहीं, जो question paper बनने वाला है, ठीक है, मैं आ हाटा वाटा हो चुका, उनको फिर से पूरा करने के लिए, ठीक है, इंप्लाइस का जो cost है बहुत जादा है, क्योंकि इंप्लाइस इनके पास बहुत जादा हैं, तो इवन इतना तो ये Reliance, Airtail, Idea और Vodafone इनके पास नहीं है, जितना BSNL, MTNL के पास है, और इतना घाटे म काम की बात करते हैं, मुद्दे पर आते हैं, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर इस क्राइस तो कैसे solve किया जा तो ही बुला के BSNL, MTNL को मर्ज कर दो, ठीक है, और यहाँ पर जेनरली परपस क्या है, कि BSNL, MTNL को एक तरफ उसको हम, है ना, मर्ज करके उसको जिंदा रखने की कोशिश करें, और दुसरी तरफ जो इंपलाईज है ना, उनको भी हम सुरक्षित रखें, कुछ इस तरह से करने का प्रयास है, अब हम आपको कुछ factual डेटा पर आते हैं, जो चौका आने वाला है, MTNL, BSNL का, ठीक है, इधर आईएगा, अब जैसे यहाँ पर है, अगर और स्टैंडिंग की बात करें, और स्टैफिंग की बात करें, तो BSNL के पास सबस्दा स्टाफ है, करी 1.66 लाक है, MTNL के पास 21,689 स्टाफ है, ओके तो आप खुद देखें, आप किसी प्राइवेट प्लेयर देखिए, तो करीबन 25,000-30,000 इंपलाई है, ठीक है, तो 25,000-30 आप रिलाइंस ले ले जे, आप एटे ले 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 जे, वोडा फोन ले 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 जे, आईडिया ले ले जो मैं बुरह एंगे, इसे साफ से इंपलाई से, तो आप खुद देखें, आपको इंपलाई का पेमेंट कितना जादा करना है, पहली बात, दूसरी बात, हूज एक्प 80% of BSNL revenues go towards managing implies expenses, और MTNL around 87% expenses अपने implies को पेमेंट देने में कर देता है, और सुनियेगा, और सुनियेगा, अब imply कितनी मंदारी से काम करते भी देखेंगा, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, तो क्यों ना ये बंद हो, ठीक है, increased competition देखें, दूसरी तरफ reliance वगरा जो 2016 में लाया, उसने पूरी तरह से public sector unit जो fail कर दिया, पूरी तरह से परिवर्तन ला दिया, ला दिया, इवन मैं तो बताता हूँ, BSNL, MTNL में जो लोग काम करते हैं, वो भी BSNL, MTNL यूज नहीं करते हैं, reliance GO यूज करते हैं, इस से बड़ी शरम की बात क्या होगी, ठीक है मैं हर केसी की बात नहीं कर रहा हैं, लेकिन मैंने काफी लोगों को देखा है, 90% जंदा की तो मैं बात बता रहा हूँ, वो पक्का यूज कर रहा है, आप अपने अगल बगल देखें, ठीक है, अब जैसे, आप खुछ समझते हैं, कि जो I.S. officer है, उनके बच्चे कॉर्में कर रहा हूँ, जब से देश आज़ाद है, किसी ने आपको पढ़ाने पर देहान नहीं देया, इसलिए देखेंगे चाइन हम से पीछे था जीडिपी बन, जब चाइना आज़ाद हुआ, एवन 1990 तक ही बात कर रहा हूँ, 85-90 तक चाइना हम से पीछे था, लेकिन चाइना हम उन्होंने अपनी जनता को पढ़ाया, हमारे जितनी भी नेता है, हमारे किसी जनता को नहीं पढ़ाया, आपको फ्री में खाना दिया, फ्री में रोटी दी, किसी से नहीं का काम कीजिए, किसी से नहीं का पढ़िए, किसी को पढ़ाने के लिए पैसा कर्श नहीं हुआ, तो प्राइवेमिट वाले देखिए चार बर अबसती है ना और गवर्मेंट वाले देखिए करनाओता करिये नहीं तो अब ठीक है अभी चीजों पो पर नेख जनरेशन आए और ऐसे चीज शाब चंश ओर काबले टारीफ है BSNL की जो services है चिनके broadband है नेटवर्क है चिनके service है ये काफी बहतर है काफी बहतर है अब बोलोगे serving के services अच्छी क्यों नहीं है implies ना okay maintenance आप देखे ना आपको अगर AIRTL का connection चाहिए Wi-Fi है ना आप विश्वास कीज़े आपको दो घंटे में आखे लगा जाता है और MTNL देखे, BSNL देखे तीन दिन चाहर दिन बाद और उपर से लगाएगा और maintenance देखे, फोन करते जाएगे फोन उठता नहीं और Reliance-Reliance वाले ये AIRTL वाले क्या करते हैं दो घंडे में ठीक करके चले जाते हैं तो ultimately आप क्यों क्यों गवर्मेंट लेंगे और यही जब इन लोगों को जब जॉब से निकाला जाएगा तो यह लग उल्टी सीडी बाते बोलेंगे सरकारी नौकरी पर जाकर आप खुद रहीं चाहते हैं और मैं सही बता रहा हूँ आप ही लोगों की वज़े से सरकारी नौकरिया खतम हो जाएगी सरकार यह भी प्रैविटाइज कर देगा ठीक है तो यह कोई गल्ती नहीं है अगर सरकार ऐसा कर रही है और सरकार क्यों न करें इसका मतलब तीन लाख चोड़ तो है तो यह शर्म की बात है यानि हम आप जब तक बदलेंगे नहीं देश बदलेगा नहीं और हम आप बदलेंगे की नहीं बदलेंगे या बहतर जानते हैं सिर्फ दूसरों पर थोप देना कि है ना चले आप आगे बात करते हैं तो वही चीज यहां पर भी है जो मैंने आपको स्टोरी सुना दी और कमल का एक उदार दे दिया एक मैसेज आपको दे दिया और कोशिश क्या है बी एसनल विल कम आउट अफ लॉसस दो हजार तेश चौबिस है ना और यहां पर कह रहे हैं MTNL को हम 25 अबेस तक और यहां पर टोटल है ना इनको हम फिर से लाग प्रोफिट मिलाने के बात कर रहे हैं और टोटल बता इन पर कर्ज कितना है लगवग 20,000 करून रूपिया तो चले ठीक है इसको पास कीज़े यह एक इंटर्टेन्मेंट का ही टॉपिक था जो मैंने आपको बोला इसका UPSC से कोई लेना देना नहीं है आगे बढ़ते हैं वन नेशन वन फास्टेक इसमें ऐसा कुछ नहीं है सरफ RFID है जो आपको बताने का है Radio Frequency Identification थोड़ा सा बता कर वही हम आपको निखल लेते हैं आप सब को पता हो कि एक स्कीम इसका है जो सुरू की गई है जहाँ पर एक दिसमबर से नेशनल हाइवे पर जो भी वहिएक थास्टेक के साथ ऑस्टेक है 欠ीक है ठीक है, Fast Act की कमी थी धिरे दरे लोगों ने Fast Act लगवा लिया, बैंकों ने, पेटीम ने, है ना, एरटल ने, हर किसी ने, है ना, Axis Bank ने, हर किसी ने आपको इस तरह की चीज़ें आपर आपरेशन दी है, Fast Act की, जो एकाउंट से कानेट हो गया है, अब ये, एक दिसंबर 2019 से implemented हुआ है, पूरी तरह से Radio Frequency Identification पर काम करता है, यानि RFID पर होकर ये काम करता है, और ये पूरे इंटायर कंट्री में काम करता है, नेशन, स्टेट, हर जगा, पूरी जगा पर इंटायर कंट्री में ये काम कर रहा है, कुछ चीज़ें यहां पर इसे toll बगएरा में हैं, तो ये digitally पूरी तरह से कर लिया आ गया, असल में होता गया था ना, वहां पर भी कुछ ना कुछ system चलता था अंदर ही अंदर, तो वो सब सरकार ने क्या किया, सब को digitalize कर दिया, ठीक है, तो फ्रॉट्री बगएरा नहीं रहेगा इस तरह की चीज़े, ये payment method जो है, ये electronic toll collection है ना, national electronic toll collection program के अंतरगत है, जो पूरा काम कर रहा है, national payment corporation of India पूरे payment को collect करता है, ये है पूरी एक body जो बनी है, जो इस पूरे पैसे को देख रही है, RFID के बारे में एक line में सुन लिजे, radio frequency identification technology पर अधारित है, आप गाड़ियों पर इस तरह के fast tech को चिपका देते हैं, आप practically use कर रहे हैं, ठीक है, नहीं use कर रहे हैं, तो अगल बगल पूछ लिजे, गाड़ियों पर कैसे चल रहा है toll पर, और वो radio frequency, अच्छा, radio wave जो होता है, वो non-directional होता है, और non-directional होने से क्या होता है, आप किसी भी direction में, अगर थोड़ा बहुत तरह मेड़ा भी लगा हो, थोड़ा तरह मेरा भी उपर आपको, सामने की जो विंसिल्ट होती है न, सिशा, जो transparent होता है, उसी पर हम अंदर से लगा देते हैं, तो बाहर से क्या करता है, उपर से वो रीड कल लेता है, रीडियो frequency, और रीडियो फ्रिक्वेंसी न, न, डिरेक्शनल होता है, तो चारो तरफ उसके वेफ चलते हैं, तो थोड़ा बहुत भी उदर से कहीं से हलका सा, वो फास्टेक का इंफर्मेशन आता है, वो रीड कल लेता है, और इसी तरह का RFID आप देखे न, वीग बजार, स्पैंजर, वो रीडर्स होते हैं, खट-खट-खट जो टैक को रीड करते हैं, उसी तरह का कॉंसेप्ट ये भी है, ये गाड़ियों पर लगा है, ठीक है, प्रोजेट सोली के बारे में बात करते हैं, देखे, प्रोजेट सोली जो है, वो गूगल पिक्सल 4 जो है, एक रडार आधारी सोली चिप लेकर आया है, ठीक है, फिलाल भारत में इसको अलाउड नहीं किया है, ये पुरी तरह से motion sensors है, और ये एक तरह से touchless gesture based control है, असल में आजकल आप देखे, 2019 में एक प्रश्न देया है, UPSC ने, हमको भी आदा रहा है, वह नहीं देया था, वियरेबल डिवाइसेश पर पूछा था, वियरेबल डिवाइसेश पर पूछा था, आप देखे न, आइफोन वाचेस फोर जनरेशन सैमसंग 5G गेर 4G गेर हैं आप समझ देखे मैं क्या कर रहा हूँ, वाचेस आपको दे देते हैं और वह आपको क्या करता है, वियरेबल डिवाइस होता है, और उसकी मदद से आपकी बहुत सारे information होते हैं, बॉड़ी से identify कर लेते हैं, ठीक है, तो वही बात मैं कर रहा हूँ, उसी तरह की चीज़ें, प्रोजेक्ट सोली के नाम से भी आया गया है, जो गूगल ने announce किया था 2015 में, ठीक है, और जो पूरी तरह से ATAP पर आधारी थे, यानि Advanced Technology and Project Division है, ने इसको develop किया है, असल में इसमें करना क्या है, जिसको हम wearable devices में, phone में, computer में, car में, और IOT devices में जोड़ कर हम काम करा सकते हैं, Internet of Things, यानि Internet के दोरा आप किसी वस्तू को जोड़ सकते हैं, जैसे अब मैं मालो इस घर में हूँ, और मेरा AC चल रहा है, तो मैं चाहूँ तो इस AC को घर के बाहर से Internet के दोरा on or off कर सकता हूँ, तो Internet के दोरा हम किसी वस्तू को जोड़ रहे हैं, इस तरह की चीजों में हम Project Soli को यूज करने की बात कर रहे हैं, Project Soli में एक chip होता है, जनली बहुत ही चोटे साइस का chip होता है, और ये स्केल में भी अगर आप करते हैं, तो ये Project आपको identify कर लेगा है, ये product, इसमें जो Soli चिप है, वो 8 mm से 10 mm तक का है, पूरी लंबाई चोड़ाई, और ये sensor, इसमें sensor और antenna दोनों एक ही device में लगा होता है, sense करने वाला, और antenna signal लेने वाला, ठीक है, ये दोनों चीज़ें एक में ही लगी होती है, ठीक है, और ये पूरी तरह से radar अधारित होता है, तो radar के तवारा इसको हम monitoring करते हैं, लगिन फिर में बता रहो, भारत में इसको allow नहीं किया है, क्योंकि इसकी frequency है, वो 60 GHz spectrum पर है, जो commercially allow नहीं है भारत में, ठीक है, क्योंकि interference वगरा, फिलहल 60 GHz spectrum पर, frequency पर, disturbances बहुत कम होते हैं, हम भारत में जो generally Wi-Fi वगरा चला रहे हैं, देखो 2.5 GHz के आसपास है, 5 GHz के आसपास है, 60 GHz spectrum में, फिलहल generally चीज़ों को हम इंडिया में use नहीं कर रहे हैं, इस तरह के commercial purposes के लिए, इसने भारत में इसको allow नहीं किया है, ठीक है, और 60 GHz band को generally V band या V gig band के नाम से जानते हैं, Wi-Fi at 60 GHz, हमारी इंडिया में कितना कितना है, 2.45 GHz, 5 GHz, और यह Wi-Fi 60 GHz वाल है, जिसको यह नाम दिया गया, ठीक है, तो इस यह थोड़ा information याद रहे हैं, solely, okay, solely chip, edge computing के बारे में बात करेंगे, एक और topic है, जो इस मन्त में रहा है, edge computing के बारे में, edge computing के हैं, अचल में, 2025 तक, ठीक है, कहा जा रहा है कि कमपनियां जो होगी, इस तरह की चीजों को develop कर लेंगे, edge computing, अब दिखो, यहाँ पर एक चीज़ आपको समझना होगा, cloud computing, cloud computing में क्या होता है, हम जैसे, google drive, google drive में क्या करते हैं, अपने information को safe कर लेते हैं, समझेगा, और उसको access करने के 30 देते हैं, अब आप मुझे बताइए, मेरे कई ऐसे informations होते हैं, जैसे notes वगरा होते हैं, मैंने क्या करता हूँ, google drive पे safe कर देता हूँ, और उस google drive के link को है ना, मैं share कर देता हूँ, और आप उस link को open कर देता हूँ, open होता है, हर को ही download कर सकता है, तो वो एक cloud computing है, एक google drive, अगर आप google drive यूज करते हैं, आप समझ सकते हैं, वो internet का एक cloud है, जिस पे हमने information को safe कर दिया है, और उसका access आपको दे दिया है, open access है, तो everybody उसको सिथा download कर सकते हैं, जो कि it is not easy कि मैं हर किसी को हजारों लागों को जो आप लोग मुझे सुनते यहां पर जाता है, पहले data को check किया जाता है, फिर वहां से लाए है, जैसे माल लीजिए कि आप facebook use करते हैं, माल लीजिए आप instagram use करते हैं, माल लीजिए आप telegram use करते हैं, तो भाईया आपकी mobile phone पे, जो instagram, telegram your facebook, जो इस तरह की चीज़े आप use कर रहे हैं, इसका कहीं server है, जहां पर इसके data save है, आप क्या करते हैं, आप उन server पर जाते हैं, जैसे आप telegram पर जाते हैं, और जब कोई message आ कुछ डालते हैं, तो खट चो उस server पर चला जाता है, जब आप internet on करते हैं, तो telegram पर जो information आता है, ठीक है, वो server से आता है, और उसका एकना cloud होता है, जो मैं cloud computing की बात कर रहा हूं, जो कहीं दूर होता है, इज computing में बोला जाता है, यहीं समझ लेज़े हमसे जो कहने की कोशिश कर रहा हूं, आपके अगल बगल ही उसके data को रखा जाता है, यानि किनारे, जिसको हम edge बोलते हैं, अब उसका हम central जगह पर उस data को रही save करते हैं, आपके किनारे किनारे का मतलब आपके आसपास ही रहता है, अब यहां आपके data वगरा को access करना बहुत आसान है, जो कि अगल बगल से ही आपको data तुरंट access हो जाता है, तो यहां जो processing वगरा होता है और fastest processing कर सकते हैं, अभी देखे, जब 4 generation है, तब आपको cloud computing और edge computing में ज्यादा difference नहीं मिलेगा, लेकिन वहीं जो 5 generation वाला mobile phone technology जब हम use करनेंगे, तो internet की services बहुत fast हो जाएंगी, तो वो वाला जो cloud computing है, और जो जिसका central data कहीं दूर है, और जो edge computing जिसका data हम कहीं अगल बगल रखें, जो हम access कर सकते हैं, हमारे अगल बगल ही होता है, वो आपको difference देखने लगेगा, तो वही यहां पर बोला जा रहा है edge computing, देखे हैं लिखा भी है, companies will generate and process more than 75% of their data outside of traditional centralized data center, अभी क्या है, centralized data center है, तो cloud computing अंदर क्या है, किसी centralized area में सारा का सारा data रखा गया है, ठीक है, और उसको centralized area से दूर करकर हम क्या करेंगे, कहीं outside, traditional outside centralized area में करके, हम किसी अगल बगल ही आपको data को safe कर देंगे, तो यहां पर access करना बहुत आसान हो जाए, तो देखे, लिखा भी है, data is analyzed यहां पर locally हो जाएगा, और यह जो आपको देखे, लिखा, quicker data processing and content delivery, तो आपे content वगरा काफी हद तक काफी fastest हो जाएगे, यह concept है, लेकिन यहीं मैं बता रहा हूँ, यह चीज आपको ज्यादा clear होगी, जब internet of things हम use कहने लगे, तब यह चीज़ें आपको ज्यादा समझ में आएगे, जब हम data processing को और fast कर देंगे, जब 5G type की services आजएगे, तब आपको इस चीज़ें समझ में आएगे, किस तरीके से edge computing आपको बहतर परेडाम दे रहा है in comparison to cloud computing, तो मेरे खाल से आपको काफी हद तक मैंने समझा दिया है, जो हमारे network होते हैं, जो centralized network होते हैं, जैसे 5-7 network हैं, 10 network हैं, पूरी दुनिया में, वहाँ पर सारे data हैं, जब मैं आपको internet पढ़ाता हूँ, जो internet पर सारे data हैं, वो किसी ना किसी server पर save है, हम क्या करते हैं, जब हम किसी google पर जाते हैं, तो google भी सर्च इंजान है, कहीं किसी server किसी जगह पर save होगा न, वो speed of light से जाता है, जो यो optical fiber है, optical fiber पर data कि speed से जाता है, speed of light 3,00, किलो मेंटर पर सेकेंड और 3,00,000 किलो मेंटर पर सेकेंड जाकर वो पूरी दुनिया में कहीं भी कहीं कहीं server है, फट से डेटा लेकर आपके सामने खोल देता है, आपके computer के desktop पर, यानि कहते हैं, पलग जपकते ही, अगर आप Dr. Raviyagrahi को google पर डालना चाहते हैं, तो देख उसके लिए आपको नई जनरेशन को लाना होगा, बहुत सारे challenges भी हैं, चोकि यहां पर जो age computing होगा, वहां बहुत सारे, है ना, several new security risk भी रहेगा, चोकि अब यहां centralized data आने, centralized होने पर क्या होता था, एक authority होती थी थी, तो center level पर control करती थी, अब physical security रखनी पड़ेगी हट device प क्योंकि अब यहां पर आप ही कि अगल अगल आपका data है, तो आपको safe secure जाधा करना पड़ेगा, typical office equipment लगाना होगा, typical technology आपको लगानी होगी, जिससे आपका जो, आपका corporate company, आपकी company है ना, तो इस company के अंदर ही आपको data को काफी safe और सुरक्षित रखना पड़ेगा, उसको leakage ना, leak ना हो जाए, ठीक है, आचा, micro data center बनाने पड़ेंगे, एक central data था, अब आपको वहाँ पर एक ही सारा monitor होगा, अब आपको छोटे-छोटे वो बनेंगे, तो छोटे-छोटे जगों पर आपको data center बनाने पड़ेंगे, ठीक है, उनको monitor करना पड़ेगा, अब बहुत स चीज़ने जादा अच्छी होगी जब हम five generation पर पहुँचेंगे, तो मेरे कासे आप काफी हत्त है कि इन चीज़ों को समझ रहे हैं, जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, आईए, so age technology और age computing और cloud computing, तो यह दोनों चीज़ने आप मेरे ख्याल से समझ रहे हैं, DNA technology bill पर बात किया था, यहाँ पर करना क्या है, DNA technology regulation bill है, ठीक है, जो लाया गया है, और इसमें पूरा की पूरी कोशिश के है, मैं आपको बताऊं कि जो DNA based technology है, उसके जो भी information से इनसान होगे, है ना, उनको हम safe कर लेंगे, या आप सब के अंदर unique DNA sequences होते हैं, okay, biotech की classes में ज होड़ा change होता, जो base pair होते हैं, AT, GC, CG, AT, आपको जदा clear हो जाएगा, ठीक है, हम सब में तकरीपन 3 billion, 3 into 10 to power 8 base pair length of DNA होता है, जो हमारा genome size है, हम सब का genome size केतना है, 3 into 10 to power 8 base pair length of DNA, आप 3 billion base pair कह सकते हैं, base pair मादा base का जोड़ा है, आप सुना होगा थोड़ा बहुत आप गलती से NCRT के book इठाली होंगे, AT होता है, GC होता है, एक base pair हो गया, यह दूसरा base pair हो गया, इस तरह के sequences होते हैं, तो यही मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पर एक bill है, DNA technology bill है, जहाँ पर हम DNA के जो data होंगे, उनके जो sequences वगर होंगे, उनको हम store करके रखने की बात कर रहे हैं, अब बा पहचान कर सकते हैं, माली जो कोई crime होता है, कोई dead body मिल जाती है, तो इस तरह की चीज़ें होती है, आप नहीं पहचान पा रहे हैं उस बंदे को, तो उसके DNA sequence से पहचान कर लीजी, एक incidence हुआ था फिलहल बहुत चौकाने वाला है, लेकिन अच्छा एक्जाम्ब नहीं है, लेकिन मैं ले रहे हैं, तो राजी गांधी को पहचाना गया, तो लोग कहते हैं, उनके जूते से पहचाना गया, तो आप ये बताईए, उनके cell और DNA के सिक्वेंसे से भी तो राजी गांधी मिल जाते हैं, तो ये चीज़ें तो काफी हद तक authentic थी, ना कि उनकी body कौन सी है, पहचान करना, वही बाद मैं कह रहा हूँ, ठीक है, लेकिन एक बात यहां पर देखें किसमें है क्या, तो ये चीज़ समझ मैं कि यह ऐसी टक्निकी है, जहां DNA-based टक्निकी है, और यहां crime को solve करना, किसी missing person को identify करना, पूरी दुनिया में है ना, इस तरह की चीज़ों की हम leak कर लेंगे, ठीक है, और आगे बढ़ते हैं, इस bill में देखो, बहुत सारे नियम कानून है, इस bill के लिए देखो, लिखा highlight of bill गया है, कि national regional dean ने data bank होना चाहिए, ठीक है, बनेगा, रास्टी अस्तर पर और चेत्री अस्तर पर, DNA center हो, और यहां पर बताऊं कि अगर आपने DNA ने कहीं भी इस तरह के sequence और information, जो किसी बंदों के हम safe कर रहे हैं, अगर leak किया, तो हम punishment भी है, jail आपको 3 साल तक, या वहां पर 1 लाख रुपय आपको fine भी है, अब आप सोच सकते हैं ना, sir, हम क्यों leak करेंगे, अभी बात पताते हैं ना, अभी बताते हैं आपको, रुकिए other purpose में आपको कह रहा हूँ, misuse, है ना, वो misuse में आपको other purpose, other बताऊंगा, तो highlight of the bill में क्या है, कि सर्फ हम यहां बंदे को पहचान के लिए use करेंगे, वही पहचान, जो भी मैं आपको ऊपर बोल रहा था, सिर्फ पहचान के लिए use करेंगे, तो इसका negative के और फिर कर सकते हैं, इनसानों की जान पहचान के लिए, यह आप समझते हैं, इसके रेक DNA regulatory board होगा, बिल को जो establish किया जागा, वो एक DNA regulatory board के द्वारा होगा, ठीक है, अब हम आपको आगे बताते हैं, ज़रा सुनिएगा, benefit of bill से क्या फायदा है, कि अगर हम किसी DNA को अगर हम regulate करते हैं तो हम पक्का उस बंदे के सारे information को जानते हैं, समझते हैं, ओके, समझते हैं, और आपको बताओ, DNA के study का मतलब होता है, body के जो genes होते हैं, जो पीधी दर पीधी चलते हैं, वो DNA के अंदर ही होते हैं, तकरीबन 3 billion base pair length of DNA में, जो मैं 3 into 10 to power 8 base pair length of DNA कह रहा था, उसमें तकरीब जितने भी हैं, रोज, सीजोफरीनिया, अभी 3 महीने पहले मैंने सुना, एक नया जीन मिला सीजोफरीनिया, जो हमारी, यानि पहले नहीं था, लेकिन यही इसी के अंदर देर देर नहीं तूड़े जा रहे हैं, तो कहीं न कहीं दोस, DNA के study करकर, हम बहुत सारे information अपनी body के यहने से लेकर आप यह पता कर सकते हैं, किस बंदे का जो इलर्जी है, वो किससे है, इस बंदे को कौन कौन सी बिमारिया ऐसी ही, जो बंदा susceptible है, यानि इस बंदे को यह बिमारिया होने के जांद से जादा है, तो आप इस तरीके से इस बंदे को की death कर सकते हैं, यह बाल द आधे हैं इंडियान जीनोम प्रोजेक्ट के बारें बात करते हैं, तो यहां पे भी बात करते हैं कि इंडिया में जो जीनोम प्रोजेक्ट है, यह कही न कहीं ऊपर वाले से ही concept में जुड़ा वा लेकिन ऊपर बंदी की जान पेचान उर चीजों के लिए है, इसको हम इंडिजन जीनोम प्रोजेक्ट बोलते हैं इंडिजन जीनोम प्रोजेक्ट जो है वो conducted है CSIR द्वारा ठीक है अभी रिसेंटली एनाउस्ट हुआ है कि CSIR द्वारा इंडिजन जीनोम प्रोजेक्ट होगा इसमें कौन-कौन काम करने वाला है हना यह इनिशेटिव जो लाया गया था यह CSIR इंसिचूट आफ जीनोमिक्स और इंडिगर्टी बैलोजी आईजी आईएवी डेली और CSIR सेंटर फॉर्लरन जहां सबसे पहले DNA फिंगर बिंडिंग टेस्ट किया था प्रोफेसर लाल जी सिंग नहीं को भारत में हम फादर फिंगर बिंडिंग भी कहते हैं और अंतर रास्टी अस्तर पर किस ने किया था DNA फिंगर बिंडिंग सबसे पहले अलेग जैफ्रे का नाम आता है यह जादा दर ना दियाद रखेगा जो स्टेट पीज़ वाले हैं क्योंकि वीडियो इंटाली सबके लिए है ठीक है तो स्टेट पीज़ में इस तरह की गंदे-गंदे वाले कोई है गंदे मतलब तो यह क प्रोजेक्ट है जो इंडिजन जिनोम फोजेक्ट के नाम से है जिसको प्रॉपर CSIR से जुड़े बहुत सारे लैब हैं जिसमें IGIB और CCMB का नाम आता है डेली और हैदराबाद वाले यह इनको पूरा रख रख रखाओ वगरा करने का है क्योंकि यहीं इंप्लिमेंट किये प्रोग्राम ठीक है मेडिसिन और रेयर जनेटिव डिजिजन के लिए यह काम करेगा ठीक है तो बहुत तरह के हम प्रिसिजन मेडिसिन वगरा बना सकते हैं असल में इंडिजन प्रोग्राम में है क्या पूरा का पूरा हम जिनोम सिक्वेंसिंग को यहां पर लोगों के करन संहें तुरुन टरुम त्हीर के तरह को समाचा है भारत में यसे हम आप इस हम हैं उसलिम मतलब जो आज कर चाल सीदा तो कहीं नहीं जनेटिक रेसर्च से यह चीज़ें काफी हदा क्लियर हो जाएंगे ठीक है तो फिलाल हम इस सब चीज़ों पर नहीं पढ़ते हैं हम लोग विकास की बात करते हैं इनहीं जगड़ों में लड़ पड़के हम अपने देश को पीछे कर रहे हैं चलिए हैं आगे बढ़ते हैं जनोम सिक्वेंसिंग की जुरत क्यों है तो ठीक है दोस्ट जब ये जनोम सिक्वेंसिंग यहां पर हम लोगों की करेंगे तकरीबद तो आप खुद बताईए काफी हद तक जो बिमारियां है उनके जो जनेटिक सिक्वेंसे होते हैं हम सब को पता कर पा आप मेंगा 40,000 जीन है और एक आठ जीन से ही चेंज़े होने से आपको पूरा का पूरा कोई बिमारी हो जा रही है तो छोटे मोटे लेवल के जन्टिक डिफेक्ट्स हो तो हम आराम से ठीक कर सकते हैं यही पूरा का पूरा कंसेप्ट है जो मैंने आपको ब्रीफ में समझा देता हूं आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी है क्या देखो नैनो मीन्स नैनो टेक्नालोडी फार्मासेटिकल मीन्स मैडिसिन तो नैने टेक्नालोडी का यूज यहाँ पर मेडिसिन में होने जा रहा है 2015 का एक प्रश्न भी रहा है आप देखेगा नैनो तक्निकी व दोनों सही लिखा था इस बारे में मैंने आपको बुक में भी लिखा है और मैंने आपको क्लास में भी कई बार बढ़ाया है स्टाटिक वीडियो में मैंने बताया है तो यहाँ पर देखे यानि नैनो टेक्नाली को ड्रक टार्गेटिंग और जीन ठिरापी तोनों जगह पर यूज और आपको बताओं बायो टेक्नालोजी जो है वो नैनो सिस्टम के अंदर आता है यानि नैनो टेक्नालोजी का एक पार्ट है ठीक है लेकिन अब है क्या बायो टेक्नोलोडी अलड़ी अपने आप इतना बड़ा विशह बन गया है कि उसको नाटेक्नोलोडी के अंदर नैनो सिस्टम में ना रखकर बायो टेक्नोलोजी को अलग से एक विशह बना दिया है नाइधर अगर आप बात करें तो अक्चुल में बायो टेक्नोलोडी नैनो टेक्नोलोडी के ही अंदर का एक पार्ट है आए तो यहाँ पर है क्या देखे यहाँ पर नैनो फार्मासेटिकल गाइडलाइन रिलीस की गई है और यह गाइडलाइन जो डवलब किया है डीबी टी डिपार्टमेंट अब बायो टेक्नोलोडी इंडेन काउंसल मेडिकल रिसर्च और जो सेंट्रल ड्रग स्टांडर्ड कंट्रोल ओगनेशन है यह मिलकर लाए है और यह जो डेवलब हुआ है यह ड्रग एंड कॉस्मेटिक रूल 1945 के ही एहलो कदम पर विक्सित हुआ है और स स्टांडर्ड कंट्रोल ओगनाईशन ही पूरा इसको विक्सित किया है किस तरह से नर्डेक्नोलडी को कहां पर हम फार्मासेटिकल के लिए यूज़ करने वाले यही पूरा कंसेप्ट है ठीक है अब इसमें हम थोड़ा सा अगर बात करें तो यहां आपको समझ में आ रहा होगा थिरेपटिक परपस के लिए ओके कॉंट्रक्टिं नैनो मटीरल्स अगरा ऐसा करता हूं इसको मैं थोड़ा सा आपको एकोनॉमिक लाइफ आप प्रॉपरिटी इसको मैं थोड़ा आपको ब्रीफ कर देता हूं थोड़ा और सिंबल तरी कोई भी बॉड़ी के अंदर जेनिटिक रिस्पॉंस होता है तो यह जो जीव होते हैं ना यह कहीं नक कहींक एक एंटी जन होते हैं चाहरा शरीर इसके लाइन टीबॉडी बनाता है inten do माली की मदद से हम इस तरह के एंटी बॉडी को बॉडी के अंदर बना सकते हैं ओके और बताता हूं सुनिएगा बहुत से तरह के जैसे अभी मैं आपको बोला था ड्रक टार्गेटिंग किसी वाइरस की मदद से वाइरस वगरा के एक चोटे से नैनो अबजेक्ट्स हैं कोई जीन को इंटिकेट करके बॉडी के अंदर आप उस जीन को ट्रांसफर कर दीज तो वही WBC का नंबर जो अबनॉर्मल हो जाता ब्लेट कैंसर में उसको कंट्रोल कर देते हैं आप देखे जीन टार्गेटिंग कर दिया आपने किसी पर्टिकुलर डिफेक्टेट जीन को जैसे अज मैंने बोला आपको ब्लेट कैंसर हो गया है लुकेमिया हो गया है उसको ने करेट कर दिया लुकेमिया इसके अलाब आप जैसे इसमें आजाईए क्या बोलते हैं पर्किनसन डीचीज में आजाईए पर्किनसन वीमारी है उसको ठीक कर दिए जहाँप आप स्टेम्सल को यूज करते हैं तो मेरा कहने का मतलब है कि आप कहीं नहटिक्षू बार्मा जानते हैं, कैंसर में क्या होता है, कैंसर में क्या होता है, जब आप treatment करते हैं, तो जब आप chemo's वगर लेते हैं, तो chemo therapy सिर्फ आप एक cancerous के cell को नहीं मारती है, वो normal cell को भी मारती है, और normal cells की वज़ा से हमारी body में strength होती है, हम strong होते हैं, अगर वो मरने लगेंगे, तो हम औ signals वगरा पाये जाते हैं, signal transaction एक molecular level पे topic होता है, वो क्या करता है, उन cell को recognize कर, सिर्फ उन ही target cell को मारता है, तो drug targeting हो जाता है, तो normal cell बच जाते हैं, सिर्फ cancerous cell मरते हैं, इस तरह की चीज़ों को नडेक अल्री से, मतलब मैं आपको इस topic से भी advance ले गया हूँ, molecular level पे नडेक अ injection है ना, इस तरह की चीज़ है, तो इन सब चीज़ों को यहाँ पर pharmaceuticals के लिए लानी की जो बात हुई है, इसी topic को यहाँ पर बात की गई है, आगे बढ़ते हैं, organ whites के बारे में, देखो organ whites क्या होते हैं, यह एक तरह से stem cell से जूड़ा concept है, induced pure potent cell, बात करेंगे छोड़ा सा, organ whites का मतलब होता है, brains in a disc, brain का मतलब होता है, दोस्त, neuron in a disc, disc मतलब एक तरह से आप, डिस्क यानि कृतिम तरीके से आपने brain और उस तरह के neurons को बनाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा, आप सुनिएगा, जहाँ पर असल में है गया, देखो एक information है, एक lung organ white जो है, transplant किया भी गया है, mice के अंदर, आप animal brain वगेरा को, उस तरह के tissues को, आप lab के अंदर बना सकते हैं, यह यह पूरा concept है, उसी को organ white बोला जाता है, ठीक है, और इस तरह के research, इस तरह के काम बहुत हो रहा है, lab में, और इसमें आपको बताओं कि कहीं ना कहीं, एक humanization of whole, जो जो असल में हम क्या कर रहे हैं, मैं आपको बताओं, यहाँ पर concept जो है, यहाँ पर लिखा है कि laboratories में generally क्या हो रहा है, एक पूरा का पूरा three dimensional miniature structure ही बनाया जा रहा है, किसी particular अंग का, और उस अंग को body के अंदर डाल कर, natural अंग की तरह ही वो अंग है, जो बन रहा है, और उसको हम आपकी तरह के character को, organ को, वो organoids कहलाते हैं, ओके वो organoids कहलाते हैं, अब इन में पूरा का पूरा एक organ, मतलब पूरा three dimensional picture, तो वही यहाँ पर कहला है, पूरा का पूरा three dimensional picture, और generally miniature है, अगर वो छोटे size का हो सकता है, यह ना किसी छोटे cell और tissues से बन कर evolve हो सकता है, उन सारी चीज़ को लेकर हम पूरा का पूरा complete organ का निर्मान कर रहा है, stem cell में क्या करते है, stem cell को लेते हैं, complete organ का निर्मान करते है, उसी तरह की चीज़ों को हम organoids बोलते है, induced pluripotent cell में इस तरह की बात होती है, एक नया term है, जिसको organoids बोला गया है, तो लिखा भी है, एक teeny tiny, typically size of pea की तरह क organ-like structures को हम यहाँ पर achieve कर सकते हैं, ठीक है, उसको human organ के निर्द डाल सकते हैं, इनको tissues वगरा को हम develop कर सकते हैं, अब उन्हीं चीज़ों को यहाँ बार-बार concept को समझाये गया, और यहाँ देखे लिखा है, induced pluripotent stem cell इस तरह के कारे को करने में काफी हद तक successful है, और इसलिए देखो आजकल होता भी कि आप stem cell को preserve कर लें, बहुत सारे इसी कंपनिया हैं, जो कहती हैं भया देखो अपने stem cell को preserve कर लो, कल को आपकी बच्चों को कोई problem होगी या आपको कोई disease होगी, तो उस बच्चों के जो umbilical cord को cut करके stem cell रखा जाता है, जब बच्चा पैदा होता है एक method होता cryopreservation, minus 196 degree Celsius temperature में liquid nitrogen के अंदर किसी cell, tissue इस तरह की चीज़ों को रख दे stem cell को, तो वो मरता नहीं है, long term safe हो जाता है, तो कल को उसी stem cell से आपके बच्चे का organ बनाकर आपके अंदर डाल दिया जाएगा, चुकि आपका organ अगर आपके अंदर जाएगा, तो वो तो आप पखरा हो चुका, अब कहां से आएगा, और आपके बच्चे का organ जाएगा, तो करीब 50-60% organ तो सेमी होगा ना, और वो आपके बच्चे का organ नहीं निकाला जा रहा है, वो जब बच्चा पैदा हुआ था, उसका stem cell बचा कर प्रिजर्व किया गे ना, cryopreservation तक निकी से, उस stem cell से organ मना कर उस organ को आपके अंदर डाला गया, और हमेशा एकसर देखो, जब कभी organ की जलत पढ़ती है, तो डॉक्टर कहता भीया देखो, पहले कोई family member है जो अंग देगा, अब आप एक number के पापी हैं, तो क्यो family वाला कोई आपको अंग देगा, अब अच्छा काम करें, ल कहानी चलिए ठीक है, बहुत ज़्यादा discussion पर नहीं जाते हैं, अब हम इसकी बात करते हैं, इससे क्या-क्या help हो सकता है, तो अब आपको बताता हूँ, जैसे माल दीजे, हम किसी protein या gene वगरा की मता से अगरते हैं, किसी specific organ को बना सकते हैं, विक्सित कर सकते हैं, और बात कर अगर जीका वाइरस हो रहे हैं, और आपके brain cell के tissues damage हो रहे हैं, तो कोई बात नहीं, organoids क्या हुआ, आप उनके tissues को बना लीजे, उन tissues को जो damage है, उनके recovery कर लीजे, और जीका वाइरस को effect है, उसको धूर कर लीजे, है ना, तो development क्या होगा, embryo वगरा में, है ना, embryo वगरा मे इस तरह है कि जो बच्चे के जो brain के development ने problem हो रही है, उनको ठीक लीजे, तो बच्चे जो हो रहे है, microcephaly जो होती, कामी क्यों होती, microcephaly हो जाती, ये वला पार्ट अजीब सा हो जाता है, है ना, कभी आप video देखे, youtube पर आपको मिल जागा microcephaly, ठीक है, तो उसको आप correct क कर सकते हैं, इसके लिए बहुत सारे resemble mature tissues बना सकते हैं, ठीक है, three-dimensional इस तरह के पूरे tissue cell और से organ बना सकते हैं, ठीक है, body के अंदर transplant कर सकते हैं, ठीक है, अपनी body की life बना सकते हैं, बचा सकते हैं, तो ये सारा का सारा जो concept है, वो organ whites कहलाता है, national nutrition survey हुआ है, ठीक है, उस पर जिसमें malnutrition पर बात हुई है, micronutrient deficiency पर बात हुई है, और जो non communicable disease है, है ना, मतलब असंचारी, है ना, मतलब direct नहीं हो रहे है, non communicable, मतलब जैसे diabetes है, जैसे heart attack है, ये communicable नहीं है, ये आपको है, तो सिर्फ आपको होगा, आप एक खासने से दूसरे को नहीं होगा, ठीक है, जो बच्चे हैं, 5-9 साल की उमर वाले, adolescent है, है ना, मतलब कमजोर हैं, दुरलब हैं, उस तरह के हैं, group वाले, और 10-19 years तक जो pre-diabetic हैं, बताइए, pre-diabetic बच्चे आपको दिख रहे हैं, मतलब early stage of diabetes, इस तरह के, है ना, और 5% जो हैं, उनका देखें, overweight हैं, और 5% जो हैं, उनमें, blood pressure की problem, बताइ मतलब, हम मुझे आज भी यादा है, जब छोटे बच्चे थे, तो माबाब जम कर खिला दे थे, आजकल तो ये news आ रहा है, कि डेली में 50% बच्चे obesity के हैं, हाँ तो हमारे जमाने में लोग शुद्देशी घी खाते थे, सुद्ध आपको हवा मिलते सुद्ध आप फिजिकल वर करते थे, आजकल के बच्चे क्या है, सब वो अमूल और ये क्या क्या सा प्रोड़ट्ट खा रहें, मदा डेरी, निचुरल है कहां सब, ठीक है ना, दूसरा, इसब अमूल बेभी हैं, हम सब पूरा गायभाइस का दूद्ध पी हैं, फिजिकल दौरते थे, हम लोग सोचे भले काले हो गए, ठीक है आज की बच्चे गोरे जाधा हैं, ठीक है ना, हम दूब मेरे रहें, हम काले काले रहें, आज बूसका एफेट डिख रहा होगा आप लोगों को, तो मह भही कह रहा हूँ कि इन हम बच्चों में हम लोगों में को समझाया, लेकिन मेरा इंटेंशन क्या था, आप चीज़ों को समझ रहें, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है, और देखिए, ठीक है, ओबिसीटी की बात हो रही है, और इसके साथ ही अंडर न्यूटरिशन भी है, ओबिसीटी तो अमीर वाले है, अंडर है, जहां बच्चों वगरा के डवलप्मेंट नहीं हो रहे है, जरली प्रॉपर नहीं, ओबिसी, ओबिस है या ओवरवेट, यह नहीं मोठापा है, हाइस नमबर तमिलनाडू और गोवा में, जहां पर आप बच्चों के अंदर क्या देखेंगे, जरली ओवरवेट है, ठी इस तरह की समस्य को दूर करने के लिए भारत सरकार बहुत चीजन लेकर रही है, ठीक है, अब आपकी दोर स्टेपर चीजे पहुँच रही है, आप जागरूख है नहीं है, फिलल माबाबो कुछ जागरूख होना चाहिए, ठीक है, सरकार कहां तक आप पे घर घर तक अधानमंत्री मात्र वंदनायोजना, छे हजार रुपए आपको दे रहा है, डारेक्टली आपके बैंक में ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, प्रेगनेंट वीमेन के लिए, फाइन, प्रापर जो स्टंटिंग है, उसको कम करने के लिए, बच्चे कम दूबलेपत लेना हो, नूटरिशन कम, अनीमिया वगरा की प्रापलम जो हो रही है, लो बर्त वेट हो रहा है बच्चों का, इस तरह की चीज़ें, इसके लिए आपको पोशन अभी यहां लाए गया है, तीसरा नेशनल फूड सीक्योरिटी एक 2013, यह भी लाए गया है, जिसमें आपको जो और वगरा मैं खाना के लाए है, क्या लाए है, मुझे कमेंट बाक्स में देखिएगा किस स्टेट में सबसे पहले मिड़े मेल स्कीम लाए गया था, अगर आप स्टैटिक पार्ट आप पढ़ रहे हैं, बुक पढ़ रहे हैं, तो आप आप आंसर तुरन दे देंगे, ठीक पूरी दुनिया से दूर करें, तो ये आपका एक United Nation है, जो एक 10 साल का एक target लेकर आया हुआ, nutrition को प्रपर तरीके से पहुचाने के लिए, तो इसको भी एक बाग गो तुरू हो जाएगा, इसमें बहुत जादा ऐसा कुछ है नहीं, जो आपको समझाया जाए, अच्छा, State of the worst children report, तो UNICEF का report, ठीक है, ये जो National Nutrition Survey है, जो report यहाँ आप देख रहे हैं, ठीक है, इसी को आगे के concept में जोड दिया है, मैंने, हैना, यहाँ पर statewide report दिया है, ठीक है, रैंकिंग वगरा में, इसको बहुत जादा ये factual topic है, इसमें मुझे ऐसा नहीं लगता कि मुझे बहुत जाने के जुरत है, सिर्फ इसमें मैं बता दूँ कि इंडिया के specific, अगर आप देखें, तो तकरीबन जो अभियान है, जो अभी हम लोगों ने बात किया था, सिधा हम अभियान पर आते हैं, जहाँ पर कोशन बन सकता है, पोशन अभियान हमने बात करी लिया है, अनीमिया म स्थाएं हैं, जोसमें कारी करेंगे, इसी को 6x6 के नाम से दिया गया, यह पूरा का पूरा आपको अनेमिया टेस्टिंग करेगा, उसका ट्रीटमेंट करेगा, ठीक है और आपको healthy diet भी कैसे मिलना है, यानि तीनों चीज़ें आपके साथ काम करेंगी, और अनेमिया इस में देखें, बिल्कुल नहीं पूचा पहला ओडर, दूसरा ओडर, तीसरा ओडर, लेकिन state features के लिए थोड़ा इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे, अफगानिस्तान और बांगलादेश में अगर हम देखें, इंडिया के जो नबर है, उन 40% बच्चे ऐसे हैं, जो इनके बीच में आता है, ठीक है, भारत इनके बीच में आता है, ग्लोबल टूबर कॉलोसिस रिपोर्ट पर भी हम पीछे के वीडियो में बात कर चुके हैं, ठीक है, जो टार्गेट है, वहां पर मैंने आपको बोला था कि, डबलु एचो ने जो टार्गेट लाया है, वहा जीतेगा कंपेन, एक्जाटली, तो मैं यहां पर इस कंसेप्ट को स्किप कर रहा हूँ, सेम फिर रिपीटेशन से, आप इसको गो थू हो जाएगा एक बार, ठीक है, यह मैंने बोला था न, सस्टेंबल डवलप्मेंट को, जो SD 3.3, पीछे मैंने पढ़ाया है, पीछे की वीडियो में, तो आप उसको फालो करेंगे, ठीक है, सेम चीजों पर आप टाइम, ना तो मेरा लॉस कीजेए, ना तो अपना, हाँ, इंडिया में ट्यूबर क्लोसिस बर्डन जो है, हाइस बर्डन ऑफ ट्यूबर क्लोसिस 2018, जो आठ कंट्री में जो पेसेंट देखे गए हैं, वो बांगलादेश, चाइना, इंडिया, इंडोनेशिया, नाइजेरिया, पाकिस्तान, फिलिपिन्स और साउथ अफ्रीका है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इसमें, ठीक है, इसमें ऐसा कुछ और है नहीं, एंथ्रेक्स पर आते हैं, एंथ्रेक्स असल में द हैं, ये जनरली एनिमल्स को बिमारी देता है, जो रोरिंग एनिमल्स होते हैं, जो चलते हैं, गाओं में कैटल है, शिप है, गोट्स है, इस तरह के एनिमल्स में होते हैं, और जनरली इनहीं इंफेक्टेड एनिमल्स से, इनके प्रोड़क्ट से, इनके मीट से, इनके से इन ही चीज़ों से यह आप तक ट्रांसफर होते हैं तो यह बिमारी एक्सल में जानवरों को होती है और जानवरों से आपको आती है ठीक है यह हो गया दूसरी बाद आपको बता हूं इनके जो sports जो होते हैं यह sports के तरूफ फैलते हैं अब जैसे किसी जूते में लगा हो किसी कपड़े में लगा हो तो वहां से उकर anthrax आपके पास आते हैं anthrax जो है generally respiratory infection करता है जहाँ पर आपके respiration collapse हो जाता है यह lungs collapse हो जाता है यह पूरा का पूरा कंसेप्ट जो है gastrointestinal tract पूरा आहरनाल वाले से जुड़ा हुआ तो इसमें bleeding vomiting of blood होता है ना इंटेस्टाइल ट्रैक्ट लॉस आफ एपटाइट है ना इस तरह की चीज़ें हैं और एक चीज़ और बताऊं कि anthrax होता हो इसको skin पर भी देखा गया है उसको cutinaceous anthrax बोलते हैं अगर cutinaceous मतलब cutin पर है या skin पर है तो इसको height portus disease के नाम से भी जानते हैं जनरली anthrax में standard treatment है 60 days कोर्स है एंटिबाटी का वो चलाने से आप पूरी तरह से safe है ठीक है न यह बचा लेता आपको लेकिन हा अगर एंटिबाटी वगर आप नहीं लेते हैं तो यह थोड़ा late करते हैं तो यह जान लेवा है यह जान रखेगा और bio terrorism के form में है जैव आतंकवाद के नाम से अंत्रेक्स का नाम काफी रहा है अक्सर कई बान न्यूस में भी रहा है कि एनमी कंट्री इस तरह का यूज करेंगे नहीं कर से करें इस तरह की चीज़े हैं जो न्यूस में रही है ठीक है कि इन्टेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष कुछ नहीं है जो इंद्रधनुष प्रोग्राम जो आया है उसी को और बढ़ा दियेगा इंद्रधनुष कर दिया है को स्टेट्स हैं कुछ ऐसी जगें जहां पर अच्छे रिजर्ट्स नहीं आए है तो इसी को child in a country misses out of vaccination तो आपको कुद पहले ही लाइन में आपने बोल्ड कर रखा है तो कोई भी बच चाहिए है नहीं बचना चाहिए ये October current है 31 October का news है ठीक है इंद्रधनुष मिशन इंद्रधनुष 2 intensified है जो लाया जा रहा है और coverage उस एरिया में जा रहा है जहां पर immunization अच्छी तरह से नहीं है लो immunization है factual data है फिर मैं कहा रहा है क्या concept है medicine है 2 साल तक के बच्चे कवर होंगे pregnant women कवर होगी इसने क्या ऐसा है जो मतलब concept बताना है concept वाले parts हो चुके है अब थोड़े factual data ही चल रहा है health and disease वेगरा में जाद तर आपको देखे तो यह fact ही है ओके और सुनियेगा लिखा भी health ministry का मुखे aim है इसमें की generally जो हर बच्चा जो है even 2 साल तक की age तक का below 2 साल और pregnant women इसमें cover की जाए और देखो इसमें जो uncovered है generally अभी तक 271 district है ना 652 blocks उत्तर प्रदिस और बिहार में इनको यह intensive label पर लाने की बात की गई है इनमें चार round में vaccine लगाने है ठीक है 77 days के interval पर ठीक है यह सारा का सारा program है एक मन्त के अंदर इस तरह की चीज़ें हैं जो इसमें लाई गई हैं इसको पूरा का पूरा support कर रहे है 12 ministries और department ठीक है पूरा का पूरा और साथ साथ इसके जो cabinet secretaries है नेशनल लेवल पर इसको चला रहे हैं जो जो मन्तब district और इस तरह की चीज़ें चूड़ गई है उसको पूरी तरह से उस gap को भरने की कोशिश है ठीक है बाकी इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो आपको बता हूँ देखे कुछ data है जो लिखावा 260 लाग बच्चे ऐसे हैं जो हर साल पैदा होते हैं और उनमें से तकरीबन 31 लाख out of them जनरली ऐसा है जिनमें vaccination वेगरा जो होता है वो पहले साल नहीं लग पाता है इस तरह की दिक्कते हैं तो सुचे हम कितना गलत काम करें सरकार इस तरह की चीज़ों को free आपकी घर तक पहुचा रही है Mission Indra Dhanous देख लेते हैं चलते चलते Mission Indra Dhanous जो है वो December 2014 हमें लाउंच किया गया ठीक है और फूल इम्मुनाइशन फ्रोग्राम के फर्म में लाए गया दो साल तक के बच्चे और तक और पेगनेंट वीमेन को इसके अंदर कवर करने की कोशिश थे और Intensified Mission Indra Dhanous जो है वो 8 October 2017 को लाए गया और अभी 2019 में Intensified Mission Indra Dhanous 2.0 की बात हम कर रहे थे तो बैक ग्राउंड में ये दो चीज़े रहेंगे Mission Indra Dhanous Intensified Mission Indra Dhanous और हम बात कर रहे थे Intensified Mission Indra Dhanous 2 ठीक है ये सारी चीज़े हो गई Miscellaneous topic में दो-तीन ऐसे article है जो थोड़ा मतलब जानने का है एक जैसे Asbestos जो है वो बेबी powder में देखा गया Johnson & Johnson जो Company अमेरिका ने इस बारे में बताया Information दिया करीब 3300 Bottle उन्होंने बताया कि मतलब उसमें टलकाम पाउडर में United States ने कि इसमें Asbestos पाया गया और Asbestos जो है वो healthy के लिए अच्छा नहीं है तो यही थोड़ा सा है Asbestos को लेके ध्यान रखेंगे जो मिला है कहां मिला है स्टेट पीशेस के लिए इस तरह के कोशन से जैसे आपके पूछा था MSG जो है इशू जो चाइनीज फूड आइटम में हुआ था तो इसलिए थोड़ा यह जैसे अभी 2018 में 17 में कोशन पूछा था MSG पूछा था फिर उसके बाद जो चाइनीज फूड आइटम में था मोनो सोडियम ग्लुटामेट उसके बाद लेट जो पेंट में था वो पूछा था उसके बाद एक कोशन हमने और दिया था ब्रोमीनेटेड ओयल करके दिया था जो सौफ डिंक्स में होता है तो यह जो न्यूज में रहता है थोड़ा पो टच में रहना चाहिए तो यह एसबेस्टस है जो बेभी पाउडर में देखा गया जॉंसन औं जॉंसन कंपनी का अमेरिकान इस तरह के रिपोर्ट भी दिया मसाला वाला भी हम लोगों ने बीशे बात की थी लास्ट में उसको भी थोड़ा ध्यान रखेगा उसको भी रिपोर्ट हुआ था कि इंडिया में इस तरह की दिक्कत है जो टॉल्क यानि जो पाउडर है जो यूज करते हैं उसमें अस्वेस्टर जो है जो पाउडर है न वह एक पत्थर है गिसकर उसी से बनता है। वह एक clay minerals है। उनको यूज़ किया जाता है। और अश्बेस्टर जनरली जो है वह अंडर ग्राउंड है। यानी इनमें देखा गया है। तो इनसे निकालते समय उसको जनरली क्या गिया है। उसको filtrate नहीं किया गया तो वही बता रहे हैं कि जो टाल्क है या जो पाउडर है उसके अंदर वो चीज जिस पत्थर से घिसकर हम बना तो सॉफ्ट होता है यह बहुती सॉफ्ट पत्थर इस तरह की चीज़ है तो वही देखा गया क्योंकि अंडर ग्राउंड पत्थरों में मिल गया और उनके साथ वह जाकर जब उनको कंटेनर में और यह ना क्रॉस कंटेमिनेशन करता है बाड़ी पर लगाते हैं कुछ करते हैं त इनमें से छे नेचुरल में से 1 सिलिकेट मिनरल में से ऐस्वेस्टस भी आते हैं तो जो छे प्राकरतिक चीजें उनके अंदर है उन्सकेई सिलिकेट मिनरल राण है वाइट होता है ग्रीन होता तो यह वाइट वाला ही जनली जो भी है उसको उपर मिक्स अप हुआ है ठीक है अच्छा एक बाद और बता हूँ इसके ना फिलहल और भी बहुत सारे काम है असबेस्टर वगरा कर यह आपको जानना चाहिए क्योंकि वन टू थी फॉर में पूछ सकता है ना वो पॉजिटिव वाली बात हो गई है ना हेल्ट इफेक्ट में बताता हूँ पॉजिटिव में होगा है जैसे साउंड एब्जॉप्शन में है ना यूज करते हैं एवरेज टेंसायल स्ट्रेंड किसी को टेंसायल स्ट्रेंड देना म यस को यूज को सब्सकी करते हैं अब तारवार है उसमें थोड़ा मिला दें तो ये मैल्ट विल्ट नहीं होगा थोड़ा resistence रहेगा फिर शासाथ इसमें insulation का भी काम हो जाएगा insulation की भी तरह काम होगा heat electricity है तो इस तरह का resistance रहेगा इसमें है ना heat pass नहीं होगा यानि कहने का मददभी insulation हो जाएगा building insulation कर लीजिए wire insulation कर लीजिए जो wiring wiring करते हैं ठीक है तो इसको आप insulate कर लीजिए इस तरह की चीज़ें ठीक है और इसके लाबा inhalation asbestos जो देखिए उसके जो fiber होते हैं अगर वो आपकी नाक के रास्ते body के अंदर आते हैं तो वो प्राण घाता तक हो सकते हैं याना fatal प्राण घाता तक हो सकते हैं इससे देखिए lung cancer है mesothelemia है asbestosis है जो की एक lung की ही बीमारी है जिसको हम pneumoconiosis कहते हैं है ना pneumoconiosis एक inhaling problem है तो यह है asbestos की problem जो यहाँ पर है आगे बढ़ते हैं trans fat पर बात करते हैं trans fat के बारे में बात आपको बताऊँ की यह बहुत ही गंदा fat है और trans fat पे UPSC ने question पूछा भी है दो हाजार 11 12 के असपस देखेगा पेपर में यह topic miscellaneous topic में मैंने लिखा हूँ है chapter number 11 तो यहाँ भी देखे आप miscellaneous में ही देख रहे है असल में FSSI का एक report क्या है उन्होंने launch किया है जिसका नाम है food safety and standard authority of india food safety and standard authority of india यह ऐसी body है जो food products को check करती है certify करती है उसने एक trans fat free logo शुरू किया है यानि जो product आप ले रहे हैं उसमें trans fat नहीं है F-S-S-A-I इसका purpose क्या है भाई eat right india ठीक है यह movement है F-S-A-I का तो आप सही चीज़े खाई india सही चीज़े खाई एक बात और बताता हूँ कि जो trans fat होते हैं या trans fatty acid आप कुछ भी बहुत ही खतर नाक होते हैं और जादत अगर बताऊ ना तो यह synthetic होते हैं यह trans fat होते हैं वो synthetic होते हैं आप धिहान देना जब आप कुरकुरे खाते हैं तो जब आप कुरकुरे खाते हैं उसमें लिखा होता है trans fat free okay क्योंकि trans fat वाले products यह allow है नहीं आप मुझे बात बताएए आप market में जाएए और आपको 10 रुपए का आपको यह क्या बोलते हैं bread पकोड़ा मिल जाते हैं यह कैसे मिल सकता है bread तो अच्छी quality का नहीं हो सकता उसमें आलू लगा रहा है उसको तेल लगा रहा है समझेगा बेशन से लपेट रहा है तेल लगा रहा है एल बीजी जला रहा है उसका अपना फाइदा भी आना चाहिए दुकान का रिंट भी है कैसे आएगा तो आप खुश समझेए लोग कोशिश यह होती यहां पर जितना सस्ता से सस्ता जो केमिकल लूमिकल वाले तेल है यानि ट्रांस फैट सिंथेटिक फैट मैं इंडिरेक्ली आपको एक इन्फरमेशन दे रहा था इस तरह की जीज़ें यहां पर यूज की जा रही है तो ट्रांस फैट का मतलब जनरली यह सिंथेटिक फैट होते है है ना जादा तर यह लाजली अगर देखिया तो लाजली जो यह बनते हैं वो आटिविशली ही बनते है सिर्फ कुछी ऐसे हैं जो नेचुरली पाए जाते हैं ट्रांस फैट यानि synthetic fat जो आपको 10 रुपय में आपको ब्रिट पकोड़ा दे रहा है आलू आलू सब लगा कर बेसन बेसन और रिंट बेंट दे कर उसकी बात बता रहा हूं तो generally भाप संभाव नहीं है ठीक है तो यह trans fat यूज करते हैं अब यह जो artificial trans fat है या trans fatty acid है इक ही बात है जो बनाया जाता है hydrogen में है ना देखो लिखा है formed when hydrogen is made to react with the oil यानि यहां पर असल में क्या होता है कि hydrogenation एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम इस चीज को बनाते हैं और बिल्कुल जो यहां पर oil बनता है दिखने में घी की तरह दिखता है प्योर घी की तरह दिखता है और थोड़ा सेंटे दाल दीजिए खुश्बू भी हो जाती है और आप इस तरह के 60 रुपय किलो 80 रुपय किलो घी आप मार्केट में भेजते हैं चलिए तो चीज़े थोड़ा ध्यान रखेगा है ना जो भी है उससे कम है ना इस तरह के फैट कीज़ेगा उससे ज़्यादा नहीं और ये टोटल एलिमिनेशन जो है इसको है ना लिमिटेड तो लेस दन वन परसेंट टोटल एनरजी इंटेक ये डबलू एचो का रिकमेंडेशन है टोटल एलिमिनेशन इसो खतम कर दीजिए 2023 तक तो 2030 तक हम ट्रांस फैट या ट्रांस फैट एसिट पूरी तरह से खतम कर देंगे और अभी रिकमेंडेशन कितना है वन परसेंट से कम उससे ज़्यादा आप ट्रांस फैट अलाओ नहीं करेंगे इसलिए मैंने बोला कुरकूरे बगारा देखिए यह तो डबलू एच जो है भारत भी देख लेजे ना भारत का रिकमेंडेशन देखिए फससाई क्या कहता है इंडिया की जो बाड़ी है फूट वाली यह कहती कि भाई देखो है ना TFA की लिमिट जो है हम 2% तक खरेंगे उसके उपर नहीं जा सकते हैं और हम इस ट्रांस फैट एसिट को 2022 तक पूरी तरह से ऐलिमिनेट कर देंगे यानि जिस प्रोड़क्ट में अगर कुरकुरे भी लिखे कि हम ट्रांस फैट लिखर यूज कर रहे हैं दो परसेंट से कम तो एलाव है लेकिन हाँ उसके उपर नहीं वो अलग बात है कि आप कुरकुरे देखे उसमें लिखा है प्राइज आपके लिए इंपॉर्टन रजाते हैं वो न्यूस पेपर में आने लगते हैं उस साल जिसको दिया जाएगा क्या दिया जाएगा यह सारा का सारा तो अब हमको हर मन्त में अक्टूबर का कर इंड़फेस पढ़ेंगे आपको तीन नोबल प्राइस साइंस अंटेक में पढ़ते हैं कौन कौन से एक फ्रिजिक्स का आपके उपर दिख रहा है दूसरा केमेस्ट्री का जो आपको नीचे दिख रहा है और तीसरा मेडिसिन या हुमन फिजिलोजी का यानि हेल्थ वाला वो हम इसके बाद थीसरे बाले पर बात करेंगे तो आएए दोस्त हम इन तीनों पर बात कर लेते हैं क्या-к्या इशू रहा है ? एक बात और ध्यान रखेगा अगर आप स्टेट बात कर दिक्पर दिया गया है उस लौजीक का क्याrence है? है ना किस concept पर दिया गया है वो ध्यान रखेंगे आपको उसके और कोई application से तो क्या है तो आपको समझ में आ गया कि facts, state, UP, MP, Rajasthan इस तरह के exam उत्तराखंट है ना जारखंट है ना बिहार इस तरह के दार है तो आप देखेगा और concept अगर आप UPC जा रहे है और concept का fact कि किस concept पर वो तो आप state के लिए ध्यान रखेंगे पर पूरा logical है ना वो इस पर है आए दोस हम बात करते हैं यहाँ पर अक्टूबर बंत में physics के nobel prize पर 2019 का तो ठीक है Canadian American Cosmologist है James Pebbles को और Swiss Astronomers है Michael Mayer और Redler Quetlotz को तो तीन सक्स हो गया एक हो गया Pebble एक हो गया Mayer and Quetlotz को तो Pebble अच्छा 2019 का prize दिया गया असल में इनका जो purpose था इन्होंने ब्रमान को समझने में मदद की इनकी मदद से ही हम लोगों को ब्रमान के बारे में काफी कुछ जानने को मिला काफी कुछ समझने को मिला यहनी यह concepts आपको astronomy और particle physics वाले चाप्टर में और ज्यादा detail में मिल जाएगा पेबल ने क्या किया पेबल की क्या finding है पहले पेबल का देख रहे थे फिर उसके माइकल मेयर और डिटियर क्वैल और को देख लेते हैं इन लोगों का क्या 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 का contribution तो यह हो गया आप एक कैनेडन अमेरिकन और यह आपको हो गया कहां से Swiss के हो ठीक है तो Switzerland वगरा के य इनोंने समझाया था ठीक है ब्रम्हांड बीग बैंक अब आप जानते हैं 13.6 बिलियन इयर एगो 13.6 बिलियन साल पहले एक घटना होई थी और उस घटना को पूरी जोगरफी में पूरे ब्रम्हांड में पार्टिकल फिजिक्स यानि साइंस एक कोई टीचर हो जोगरफी कोई टीचर हो जब वो शुरुवात करता है पृत्वी पढ़ाता है तो पीछे ब्रम्हांड से शुरू करता है और कहता है कि बिग बैंग थेरी ही सबसे सुन रहे है मेरे विडियादारी मुझे सुन चुका है हासर आपने बोला था। कि वह बहुती condensed form में था ता ब्रम्हांड और बहुत dense था temperature बहुत σथा था उससम Palm इन्हों ने यह भी बताया कि जो temperature है ठीक है radiation की वज़ा से जो निकल रहा है ठीक है temperature of the radiation emitted after big bang and the amount of matter it created असल में मैंने आपको बोला था जब big bang हुआ तो big bang हुआ तो वहाँ पर क्या हुआ उसी समय कुछ पदार तो कुछ प्रतिपदार दोनों बने थे यानि matters and antimatters दोनों मैंने इस बारे में भी class में कहा था कि देखो जो ब्रह्मांड है आरे भट ने जो concept दिया था वो क्या दिया था कि ब्रह्मांड जो है वो zero है universe is zero ब्रह्मांड है और zero ही पूरा ब्रह्मांड कैसा तो मैंने आप वो class में बोला था कि zero जो होता है वो एक plus और एक minus से जुड़कर बना होता है एक plus और एक minus जोड़ चोड़ लीज़े मीलकर क्या हो जैता, 0, 0 मतलब brahmaant, plus को हमने क्या बोला, matter, और minus को हमने क्या बोला, anti-matter, याब इसको anti-matter कह लीजे, इसको matter कह लीज़े, यादि यादि पच्छ रप्रदार्थ, तो ब्रह्मान और जीरो क्यों ब्रह्मान तो ब्रह्मान किससे मिलकर बना हुआ है पदात और प्रतिपदार्थ है तो वही मैं कह रहा हूँ जब बिग बैंग घटना हुई उस समय पदार्थ और प्रतिपदार्थ बने तो वो पदार्थ और प्रतिपदार्थ यानि मैटर एं इन्होंने बोला कि जो matter है, जो known है, ठीक है ना, जो matter है, जो known है, जैसे stars है, planets है ना, जो और हम लोग भी है, हम लोग, ourselves भी हम लोग जो आते हैं ना, यह सब के सब matters है, ठीक है, यह तकरीबन 5% के आस पास हैं, जो अभी तक है, और 95% अभी तक unknown dark matter, dark energy है, जो ब्रह्मान में मेरे पास इसमें दो बज की क्या मन मिनिट हो रहा है, ठीक है, है ना, तो, मतलब morning है, आप इसमें बाहर जाए, ठीक है, आप जाके देखिए, अभी ना, तारी दिख रहे होंगे, और बीच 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 बे अंधिरी जगह होगी, उस अंधिरी जगह में dark matter and dark energy होते हैं, जि के वैज्यानिक प्रमानों के अधार पर पेबल की finding थी, जिनको नोबल 22 दिया, इस बार, physics का, दूसरा, मेर और क्वालेज का क्या कह रहा है, मेर और क्वालेज ने exoplanet के बारे में समझाया, exoplanet जो outside हमारे solar system में है, ठीक है ना, हमारे, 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 लिखा है solar type star in the milky way, हम हमारा अपना जो galaxy है के अंदर जो बात हो रही है milky way, इसी तरह milky way, बहुत सारे solar system होगे, तो इन्हों ने अपने solar system के बाहर, दूसरे solar system, है ना, exoplanet की जानकारी दी, और इन्हों नहीं कहीं ना, कहीं, Doppler effect के बारे में भी समझाया, जिस Doppler effect के basis पर हम लोग कह रहे हैं, भी जूपिटर की तरह दिखता है, और जो अगर हम सन से बात करें, तकरीबन 50 light year दूर है, ठीक है, इस तरह की गढ़ना, इस तरह की चीजों के बारे में, माइकल मेर और डिडियल क्वैलच ने बताया था, जिनको फिजिस का Nobel Prize दिया गया, चैमेस्टी का Nobel Prize दिया गया, वो एक चोटे से object से लेकर, है ना, यानि चोटे से mobile phone से लेकर, बड़े से launch vehicle के satellites को ले लीजिए, जिससे satellite से signals आते हैं, उस बैटरी में, उस बैटरी जो होती है, उसमें लगाई जाती है, लिथियमाइन बैटरी वहां तक प्रियोग में लाई जाती है, आज आज आप जब भी, ज इतने की है, यह सब चीजे, अच्छा, लिथियमाइन बैटरी जो है, लिथियम आपको बताओ, यह सबसे lightest है, सारे metals में, चितने भी धातू बता हम यूज करते हैं, इसमें काफी हलका है, और अच्छा कासा electrochemical potential है, ठीक है, जो largest energy density है, मताब वेट के हिसाब से बात करें, त ठीक है, charging, discharging, जो होती, इसकी होती, सबसे पहले 1991 में, सोनी कार्पोरेशन कामर्शलाइज किया था, पहला लिथियमाइन बैटरी, बाद में और कमपनियां बगर इसको लेकर है, पर इसका पूरा जो copyright patent है, वो उनहीं कमपनियों का है, ठीक है, अब कुछ चीजें हैं, जह स्रीधा कहने के बाद, दूसरा इसमें, energy density जादा है, तिसरी बात कह रहे हैं कि ये, nickel cadmium की तरह ही behave करता है, ठीक है, और discharging वगरा जो होती, थोड़ा इसमें कम होती, असल में कहोता है, बैटरी बैटरी के भी चार्जिंग वाजिन दिजरी खतम होती, तो वही कह रहे है, इसमें उस तरह के discharging वगरा, तो ये similar type से ही है, लेकिन फिर भी थोड़ा बैटर है, ठीक है, थोड़ा बैटर है, थोड़ा बैटर है उसे, lithium ion में maintenance हो है, वो लो है, normal battery की comparison में, लिखा भी देखो, self discharge is less than the half compared to nickel करने, मैंने आपको पहले ही बोला था, उपर करीब-करीब, ल में बात कर रहे हैं, वहाँ पर थोड़ी दिक्कत है, ठीक है, लिमिटेशन पर नहीं जाते हैं, तो ये lithium ion battery है, जिस पर इन्होंने अच्छे खासी experiment किये हैं, और इन चीजों के बारे में बताया, एक concept यहाँ पर nobel prize of physiology या medicine का है, है ना, तीसरा जो, देखे, science and tech में तीन ही nobel prize हैं, जो हमेशा पर देखे, तो ये तीसरा nobel prize है, सुनियागा, किस को दिया गया, विलियम जी कैलीन को दिया गया, ठीक है, फिर आपको यहाँ है, सर पीटर पीटर जे रेटकलिफ को दिया गया, और ग्रेग एल सेमेंजा को दिया गया, इनका जो पूरा contribution है, इन्होंन इनका अतात पर रहिया है, इसके बारे मैं पूरी study कर, पूरा detail में बताया, इन लोगों ने मिलकर इसलिए इनको human physiology और medicine का nobel prize दिया गया, ठीक है, अब जैसे हम पहाड़ों पर जाते हैं, तो कुछ ना कुछ ऐसा होता है, जिसे हमारी body के अंदर, हमारे blood formations वेगर, RBC की गया बढ़ जाती है, या हमारे lungolize फैल जाते हैं, जिसे oxygen supply ज़्यादा हो जाती है, हमारी जिंदगी बच जाती है, तो ये चीज़े हमारी body के अंदर, जो genes होते हैं, उनके response से होता है, और ये cell के जो genes होते हैं, हमारे cell के अंदर, nucleus होता है, nucleus के अंदर, chromosome होता है, chromosome के अंद आपको ठीक से समझ जाएंगे तो सुनिए इसमें होता क्या है अब देखे जैसे जैसे जब हम सांस लेते हैं ठीक है तो उसकी एक दर होती है उसी हिसाब से हमारी बॉडी में जो ऑक्सीजन होता है वो लिया जाता है और वो ऑक्सीजन हमारे बड में एब्सॉर्ब होकर पूर हमारा जो blood circulating system हो हमारे हृदय से जुड़ा हुआ है तो हम जो सांस लेते हैं वो हमारे arteries में जाकर oxygen से एब्सूर्ब हो चाता है तो फुर्बवंड अचिजन होता है उप्लमोंडरी डारी इस तरह के द्धंनी फुर्यां से फुर्दी olhos सिरा होकर वह जो लंग्स होता है उसके से हमारी बॉड़ी में ब्लड और यानि हार्ट और रेस्पिरेटरी सिस्टम और सार्कुलिटरी सिस्टम दोनों मिलकर काम करते हैं ठीक है अच्छा अब यहां पर सुनिएगा होता क्या है समझेगा साइंटिस्ट ने यह बताया कि कुछ स्पेशलाइज सेल हैं जो हमारी किडिनी के अंदर पाये जाते हैं वो क्या करते हैं हमारी जरूरत के हिसाब से इरित्रोप्वाइटीन हार्मोन का निर्मान करते हैं हमारे किडिनी के अंदर के जो सेल होते हैं वो कुछ इस्पेस्पिक जो सेल होते हैं जो स्पेशलाइज सेल होते हैं वो ज़रूरत के हिसाब से इरित्रोफवाइटीन हार्मोन का निर्मान करते हैं और ये इरित्रोफवाइटीन हार्मोन किडिनी के ही सल से बनती है ठीक होता क्या है जब अगर oxygen level हम उजगा चले जाए जैसे उपर हाइट पर चले ज पहड़ी एरिया में और उस एरिया में आपको पता है सांस में दिक्कत आती है तो देखिए उस समय करता क्या है उस समय ये हार्मोन जो होता है produce करने लगता है क्या उस समय rbc के formation को हमारा जो blood बनता है वो bone marrow से बनता है तो उस समय यही इरित्रोपाइटीन हार्मोन जो होता है इंड्यूस कर देता है डबल बोन मेरों को कि भाई तुम अभी न आर बीसी जादा बनाओ चुकि अगर ब्लड सेल जादा बनेंगे इस समय तो हाई अल्टिचूड में ऑक्सीजन ब्लड अगर बढ़ जाएग और इतना ही नहीं सिर्फ हमारी बोर्ड거든は ब्लड सेल ही नहीं बनते हैं उस समय और बीसी बोन मेरों के द्वारा है और रित्रोपाइटीन इफेक्ट्स है जबकि उस समय हमारी body में सिर्फ increasing the rbc ही नहीं होता है इनकी संख्या भी बढ़ती है और size भी बढ़ता है दोनों effect होता है तो हो सकता है कि rbc की size थोड़ी बढ़ जाए या उसकता rbc की संख्या थोड़ी बढ़ जाए इस तरीके से हमारी body में oxygen intake को cell के द्वारा manage किया जाता है और वो cell वही specialized cell जो kidney की है मैंने आपको समझा दिया erythropoartine hormone की वज़ा से चीजे manage होती है और पूरा का पूरा concept है जो इन लोगों ने समझाया था जिसके लिए इन्हें नोबल प्राइस मेला है ठीक है और oxygen sensing mechanism है जो oxygen अब जैसे कितना मतलब intelligent काम है oxygen अपने आप हमारी body sense कर है ना और specialized cell जो kidney के अंदर वाले हैं जो इस तरह के क्राम कर oxygen के supply का balance कर देते हैं और बात होती है इस discovery की क्या जरूरत है तो बहुत जरूरत है भाई ठीक है अब बहुत सारी ऐसे बीमारियां है जिसमें प्रिमारी होती है बहुत सारी ऐसे cases है जहां mitochondria का effect अगर body में है तो इसको हम बढ़ा सकते हैं बैटर कर सकते हैं और oxygen वेगरा की efficiency को हम बढ़ा कर जैसे माले जे लंग्स की infection हो रहा है किसी को माले जे swine flu है माले जे coronavirus का effect है तो सीधा मतला पर इन सब cases में कहीं न कहीं हम treatment कर सकते है ठीक है इन सब cases में कहीं हम treatment कर सकते है बहुत सारे उपापचे पक्रियाओं को metabolic activities उनको सरीड के अंदर प्रॉपर तरीके से चला सकते है और आपको बता है अगर आपका RBC आपका ब्लड अच्छा है साफ है शुद्ध है एनर्जेटिक है तो आपकी body में potential immunity भी जादा है ठीक है तो इस तरह से आप देखें तो oxygen के supply को बढ़ा कर अपने health को अच्छा कर सकत हैं तो हमारे इन एरियाज में हमारे इन एरियाज में है ना यहां इस एरियाज में कुछ चीज़ें के क्योंट हो जाती है तो उस इसलिए होती है क्योंकि वहां पर oxygen suddenly नहीं पहुंच पाता है और और अगर बाडी में कहीं हो गया तो वही ग्लुकोज जो पहले energy बना रहा था है ना CO2 बना रहा था है ना वही यहां पर acid बनाने लगता है जो lactic acid के फार्म में है अक्यूमिलेट हो जाता है यह question बहुत पहले 2007-08 में UPSC में पूछा जाता है विग्रस exercise करने से body के अंदर lactic acid बगरा का formation हो जाता है तो उस तरह की जो mechanisms होते हैं उनको भी हम shut out कर सकते इस तरह के अनुसंधान से आगे भाविश्य में है जो कि हम oxygen की intake को या तो RBC की संख्या बढ़ा कर या RBC की size को बढ़ा कर प्रापर अपने body के अंदर oxygen supply को बढ़ा कर आपको बचा से तो हम तो यहां जितने भी discovery जो observations कह रहे हैं उसमें मैं तो corona और swine flu का नाम जादा का पूरा दोस्त जो current affairs है October मंत का और हर October मंत में आपको तीन Nobel Prize हर साल पढ़ने होंगे पिछले तीन साल से current affairs लेके आ रहा हूं है ना अलग-अलग platform पर आपको बता है कि मैं कहीं भी किसी संस्था के साथ नहीं जुड़ा हूं पूरी तरह से आप online platform में आप मुझे यहीं पर पाएंगे पुर्वांचला इसमें आप यहां जुड़ते रहें हर साल आप लोड़ करता रहा हूंगा तो यह पुर्वांचला इसका address है अगर आप कोई भी material या पूरा entire correspondence material है दोस्त जो जैसे science and tech है environment के book है आप पूरा का पूरा 12 books है और अगर आप book पढ़े होंगे तो आ सारा content develop किया गया है पुर्वांचला इसके entire team के द्वारा ठीक है साती सात material है या books है आप जो भी लेना चाहें आप सारी चीजहां ले सकते हैं इन नंबर पर दिए और face to face classes है अगर आप कोड़कपुर के आसपास रहते हैं मच जाईए देली या कहीं भी है ना आप यहीं र मौझुद मिल जाएंगे आसपास एरिया में है ठीक है और बहुत ज़्यादा सीड भी नहीं हैं करीव चार सो पान सो बैठाते नहीं है ठीक है कम की strength रहती है तो यहां पर आप दूर दूर distance maintain करके बैठिये ठीक है और अभी कम से कम इस तरह की preparation आप नहीं रोख सकते हैं त आप यहां पर हमसे जुडे रहें दूसरा एक platform है YouTube पर जहां आप जुडे रहें और तीसरा पुरवांचलाइस का telegram group है यहां आप जुडे रहें यह तीन platform है यहां आप जुडे रहें और आप चाहें तो आप मुझे भी फालो कर सकते हैं लेकि फिर वही बात अगी ज्यादा follower बनाने जुरूद है नहीं क्योंकि आजकल थोड़ा market बन चुका है likes होने चाहिए subscriber होने तो likes subscriber आप जानते है अपना ख्याल रखेंगे और फिर अगले वीडियो में हम मिलते हैं अक्टूबर हो गया नेवंबर में मिलेंगे खताम हो जानने दीजे science tech फिर हम environment पर आते हैं तो अपना ख्याल रखेगा खुश रहिए स्वस्त रहिए और मस रहिए घर के अंदर रहिए चलिए अपना ख्